हेलो बच्चों, आप सभी को मेरा नमस्कार। इंडिया के इस बेहतरीन चैनल Competition Wallah पर आपका मोस्ट वेलकम। हमारी सीरीज का बेटा आज फोर्थ डे है और fourth chapter breathing and exchange of gases. तो आज इसको भी हम सिंगल शॉट में आपके ब्रेन में सेट करने वाले हैं with NCERT with concept. Start करते हैं बेटा breathing and exchange of gases. तो हर चैप्टर से पहले हम आपसे डिस्कस करते ही हैं, जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम में हमने डिस्कस किया डाइजेशन किस टाइप का प्रोसेस है, इट इज अ मैंने बताया था it is a mechanical and biochemical process. ऐसी रेस्पिरेशन किस टाइप का प्रोसेस है, इट इज अ, ठीक है, फिजिको केमिकल प्रोसेस, यानी इसमें फिजिकल प्रोसेस भी है और केमिकल प्रोसेस भी है। तो what is physical process? Physical process ध्यान रखना है आपको, एटमॉस्फेयर से ऑक्सीजन को टिश्यू तक ट्रांसपोर्ट करना, देन टिश्यू से CO2 को अगेन एटमॉस्फेयर में रिलीज करना। तो ये जो मैकेनिज्म है इसी को बोलते हैं फिजिकल प्रोसेस, जो ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म वेरी कर सकती है, but chemical process all living organism में सिमिलर होती है, क्योंकि फिजिकल प्रोसेस प्लांट्स में अलग टाइप से होती है, ठीक है, ऐसे एनिमल जिनमें लंग्स होते हैं उनमें अलग टाइप से होती है, जिनमें गिल्स होते हैं उनमें अलग टाइप से होती है, जिनमें ट्रैकियल रेस्पिरेशन मिलता है उनमें अलग टाइप से होती है। मींस इसमें वेरिएशन देखने को मिलेगा, बट केमिकल प्रोसेस में कोई वेरिएशन देखने को नहीं मिलेगा। केमिकल प्रोसेस का मतलब है सेल के अंदर होने वाला ब्रेकडाउन, सेलुलर रेस्पिरेशन, जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में भी होता है और एब्सेंस में भी होता है, जिसका मेन पर्पस है एनर्जी का लिबरेशन, फॉर्मेशन। तो chemical process all living organism में सिमिलर होगी, but physical process animal to animal vary, यानी ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म वेरी करेगी। तो स्टार्ट करते हैं in case of human, what is physico chemical process. अगर हम ह्यूमन के केस में बात करते हैं तो मान लो बेटा इट इज अ एटमॉस्फेयर, और यहां अगर हम रिप्रेजेंट करते हैं ह्यूमन को एल्वियोलाई, और एल्वियोलाई के अराउंड क्या होता है आप जानते हो, एल्वियोलाई के around dense network of capillary, dense network of capillary. अब समझना होगा आपको यहां हो क्या रहा है बेटा। यहां पर आप बोलोगे सर एटमॉस्फेयर से एयर इन हो रही है और अंदर से एयर आउट हो रही है, आप समझ रहे हो। यहां आप एयर को ले रहे हो और एक एयर को ही निकाल रहे हो, ठीक है। तो एयर का इनहेल और एक्सहेल क्या बोलते हैं, इंस्पायरेशन, और एक्सहेल को क्या बोलते हैं, एक्सपायरेशन। तो एक्चुअल में एयर को आप इनहेल एक्सहेल कर रहे हो, ना कि ऑक्सीजन या CO2 को आप इनहेल एक्सहेल कर रहे हो। यानी एयर को इनहेल एक्सहेल करने की जो मैकेनिज्म है इसी को बोलते हैं हम ब्रीथिंग। नंबर वन जो मैकेनिज्म आएगी क्या बोलने वाले इसको, ब्रीथिंग या आप इसको वेंटिलेशन भी बोल सकते हो, वेंटिलेशन। तो एयर को लंग्स में इन एंड आउट करने की जो मैकेनिज्म है, ये फिजिकल प्रोसेस का फर्स्ट स्टेप है, ब्रीथिंग या वेंटिलेशन। देन आफ्टर क्या होगा, आप जानते हो लंग्स में ऑक्सीजन कहां डिफ्यूज होगी, कैपिलरी में, और कैपिलरी से CO2 कहां डिफ्यूज होने वाली है, अगेन लंग्स में। तो यहां पर क्या होने वाला है, डिफ्यूजन ऑफ गैसेस, यानी इस एयर में सभी कुछ था भाई, एयर में आप जानते हो ऑक्सीजन भी था, एयर में नाइट्रोजन भी था, CO2 भी था, पर ऑक्सीजन और CO2 का ही डिफ्यूजन होगा, ठीक है, क्योंकि यहां डिपेंड करता है सॉल्यूबिलिटी। नाइट्रोजन सॉल्युबल नहीं होती इसलिए उसका डिफ्यूजन नहीं होता, ऑक्सीजन और CO2 soluble होते हैं तो इजीली डिफ्यूजन हो जाता है, आप समझ रहे होगे। तो ये जो मैकेनिज्म हो रही है बेटा, इसको हम टर्म यूज करेंगे भाई diffusion of gases, diffusion of gases, इसको क्या बोलने वाले हैं, external respiration. Number two, external respiration. External level पर exchange of gases, lungs level पर exchange of gases, it is called external respiration. Number two, it is also included in physical process. अब यहां अगर हम बात करते हैं तो यहां क्या था, टिश्यू, टिश्यू रिप्रेजेंट करते हैं। टिश्यू में क्या हो रहा है, C six H twelve O six का breakdown and formation of energy and C O two plus energy. किसका यूटिलाइजेशन हो रहा है, ऑक्सीजन कंटिन्यू यूटिलाइज हो रही है, तो ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कम होगा, CO2 का पार्शियल प्रेशर ज्यादा होगा। समझना मेरी बात। तो अब करना क्या है, again blood capillary near the tissue. तो होगा क्या, अब यहां पर, यहां से गैसेस का ट्रांसपोर्ट क्या होगा, नियर द टिश्यू। तो अब हम पढ़ने के वाले हैं ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस। इस ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस में ऑक्सीजन कहां ट्रांसपोर्ट करेगी, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट होगा टिश्यू में और CO2 का ट्रांसपोर्ट होगा वापस लंग्स में। अब इसको क्या बोलने वाले हैं बेटा, इसके लिए हम टर्म यूज करने वाले हैं transport of gases. Number third, transport of gases. तो transport of gases number third mechanism हो गई। और नंबर फोर्थ, जब यहां पहुंचेगी तो कंटिन्यू ऑक्सीजन डिफ्यूज होकर कहां आएगी, टिश्यू में। CO2 डिफ्यूज होकर कहां आएगी, अगेन कैपिलरी में। तो यहां पर क्या हो रहा है, again diffusion of gases. Number fourth, फिर से क्या हो रहा है, डिफ्यूजन हो रहा है, पर इंटरनल लेवल पर डिफ्यूजन हो रहा है, तो it is called internal respiration. क्या बोलेंगे इसको, इंटरनल रेस्पिरेशन।
यानी ये फोर स्टेप जो मैंने लिखे हैं आपके, ठीक है, ये चारों स्टेप इंक्लूडेड होते हैं किसके अंदर, फिजिकल प्रोसेस के अंदर, फिजिको, ठीक है, फिजिकल प्रोसेस में वन टू थ्री फोर, इन चारों को इंक्लूड किसमें करेंगे हम, फिजिकल प्रोसेस में। फिर केमिकल प्रोसेस क्या होगी भाई, केमिकल प्रोसेस की बात करते हैं तो उसको बोलते हैं सेल्यूलर रेस्पिरेशन। सेल्यूलर रेस्पिरेशन क्या हो रहा है सेलुलर रेस्पिरेशन में? Break down of glucose and formation of energy, it is a fifth process. तो समझ में आया होगा कि what is respiration. It is a physicochemical process. Physical process का मेन पर्पस है transport of gases from atmosphere to tissue और टिश्यू टू अगेन एटमॉस्फेयर, जिसमें फोर स्टेप इंक्लूडेड होते हैं बेटा। नंबर वन ब्रीथिंग या ventilation, number two diffusion of gases between alveoli and blood capillary, external respiration, transport of gases, then finally exchange of gases between tissue and blood capillary, it is called internal respiration. These four steps included in physical process जो animal to animal या organism to organism vary कर सकता है, but chemical process means cellular respiration all living organism में similar होगा। एक बात एकदम क्लियर। फाइनली आगे बढ़ते हैं। देखो अब कुछ एनसीईआरटी के सेकंड पैरा में कुछ एग्जांपल दे रखे हैं एनिमल्स के, ठीक है, और साथ में उनके, ठीक है, रेस्पिरेटरी ऑर्गन। जैसे हम बात करते हैं जनरल बॉडी सरफेस, यानी वो सारे एनिमल जिनमें रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं थे इनिशियल, भाई एवोल्यूशन हुआ, भाई पॉरीफेरा से एस्केहेलमिन्थीस कोई भी रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं है, बॉडी सरफेस से ही डिफ्यूजन के थ्रू गैसेस एक्सचेंज हो रहा है। मॉइस्ट क्यूटिकल, ठीक है, या स्किन, अर्थवॉर्म में आप जानते हो क्यूटिकल या स्किन के थ्रू, डिफ्यूजन के थ्रू क्या होता है, यहां पर रेस्पिरेशन होता है। बट फ्रॉग के पास तो क्यूटिकल भी होती है, फ्रॉग के पास बुक्कोफेरेंजियल रेस्पिरेशन भी होता है, और फ्रॉग आपके पास लंग्स भी होते हैं। तो फ्रॉग लंग से भी कर लेता है, अपनी बक्कल कैविटी से भी कर लेता है, और स्किन से भी करना जानता है, मॉइस्ट स्किन, ठीक है। तो सेकंड केस आपको ये याद रखना है, गिल्स। भाई गिल्स का केस कैसे याद रखोगे? कोई भी एक्वेटिक एनिमल जो पानी में डूबा हुआ है उसके पास सिर्फ एक ही तरीका है रेस्पिरेशन का, गिल्स। सीधा कंसेप्ट। अगर आपको पता है, आपको उस, अगर वो एनिमल वाटर के अंदर है तो एक ही तरीका वो यूज हो सकता है, गिल्स। तो gills always present in aquatic arthropod. जितने भी एक्वेटिक ऑर्थोपोड होते हैं उन सब के पास सिर्फ सिर्फ गिल्स होते हैं। फिश में गिल्स होते ही हैं। भाई जो फ्रॉग का लार्वा टेडपोल होता है, tadpole is a larva of frog, इसके पास भी गिल्स होते हैं क्योंकि वाटर में होता है। पर फ्रॉग के पास गिल्स नहीं होते। फ्रॉग बुक्कोफेरेंजियल भी करता है, स्किन से भी करता है, और मैंने बताया था, ठीक है, लंग्स के थ्रू भी करता है। तो यहां तक एकदम क्लियर है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अगर हम बात करते हैं बुक गिल्स, भाई गिल्स का ही मॉडिफिकेशन है, भाई गिल्स को मॉडिफाई कर दो तो बन जाते हैं बुक गिल्स।
ठीक है, उनमें होते क्या है? बुक टर्म इसलिए यूज करते हैं क्योंकि इनमें लैमेले होते हैं, बिल्कुल like a page of book like structure lamellae, इसीलिए इनको बुक गिल्स बोलते हैं, जो गिल्स का मॉडिफिकेशन है, ठीक है। कहां देखने को मिलते हैं ये बुक गिल्स? एनसीईआरटी में एग्जांपल दे रखा है Limulus, it is called king crab, जो लिविंग फॉसिल है। किंग क्रैब लिविंग फॉसिल, क्योंकि कई युगों पहले, समय पहले ये थे और आज भी हैं विदाउट एनी चेंज। तो ऐसे भाई फॉसिलाइज यानी करेक्टर में चेंजेस नहीं हुए, प्रिजर्व हो गए, बट लिविंग है आज भी, so it is called living fossil, ठीक है। तो यहां देखने को मिलते हैं बुक गिल्स। और बुक लंग्स का केस अगर आएगा तो आपको ध्यान रखना है स्कॉर्पियन एंड स्पाइडर। और ट्यूबुलर रेस्पिरेशन ये तो आप पढ़ ही चुके हो, कॉकरोच में देखने को मिलता है ट्रैकियल रेस्पिरेशन। मोलस्का, मोलस्का सेमी टेरेस्ट्रियल भी होते हैं और एक्वेटिक भी होते हैं। अगर एक्वेटिक हैं, डूबे हुए हैं तो गिल्स, और यहां पर हम टर्म यूज करते हैं इसके लिए टिनिडिया, गिल्स के लिए टर्म यूज करते हैं टिनिडिया, ठीक है। फेदर लाइक रेस्पिरेटरी ऑर्गन जो मेंटल कैविटी में प्रेजेंट होते हैं। और अगर सेमी टेरेस्ट्रियल का केस आता है, सेमी टेरेस्ट्रियल लाइक पहला, ठीक है, तो वहां पर पल्मोनरी सैक होते हैं जिनको आप लंग्स टर्म यूज कर सकते हो, ठीक है। फिर बात करते हैं ट्यूब फीट या डर्मल ब्रैंड के। भाई इकाइनोडर्मेटा के अंदर डर्मल ब्रैंड के बॉडी सरफेस के थ्रू ये क्या होता है, डिफ्यूजन होता है। तो लंग्स कहां देखने को मिलते हैं? एम्फीबिया टू मैमेलिया, एम्फीबिया में लंग्स बन गए थे और मैमल तक ओनली और ओनली रेस्पिरेशन थ्रू लंग्स। तो एकदम क्लियर हो गया होगा। एनसीईआरटी का सेकंड पैरा है, क्वेश्चन इस पर आ जाते हैं। आगे स्टार्ट करते हैं बड़ा ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम। अगर ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करते हैं तो मैं एनसीईआरटी की एक एक लाइन यहां पर, एनसीईआरटी हम छोड़ने वाले नहीं है, एनसीईआरटी की हम लाइन टू लाइन इंक्लूड करते जा रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा मत सोचना कि एनसीईआरटी छूट रही है, एनसीईआरटी ही लेके चल रहे हैं हम, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, समझने की कोशिश करना भाई, यहां जो दिखाया है उन्होंने एपिग्लॉटिस, डाइजेस्टिव सिस्टम में हमने बात की थी आपसे भाई, दो डक्ट थे, एक ग्लॉटिस एक gullet. Glottis is the opening of air pipe, gullet is the opening of food pipe, एकदम क्लियर था। तो ग्लॉटिस को कवर करने के लिए जो कार्टिलेजिनस फ्लैप था इसको बोलते हैं एपिग्लॉटिस। तो यहां जो दिखा रखा है डायग्रामेटिकली क्वेश्चन आएगा, epiglottis it it is a cartilaginous flap, ठीक है। सेकंड आगे बढ़ते हैं, लैरिंग्स। अगर मैं लैरिंग्स की बात करता हूं, it is also called sound box. Larynx क्या होता है? लैरिंग्स मतलब साउंड बॉक्स, जिसमें नाइन कार्टिलेज होते हैं, नाइन कार्टिलेज। तो 9 कार्टिलेज से बना हुआ एक साउंड बॉक्स होता है बेटा, उसको हम लैरिंग्स बोलते हैं। इसमें 3 पेयर्ड कार्टिलेज होते हैं, 3 अनपेयर्ड कार्टिलेज होते हैं, ठीक है, साउंड बॉक्स भी बोलते हैं। अब लैरिंग्स से नीचे एक डक्ट एक्सटेंड करती है, लैरिंग्स से जो डक्ट नीचे एक्सटेंड कर रही है इसी को बोलते हैं ट्रैकिया। कहां से एक्सटेंड कर रही है? लैरिंग टू लोअर साइड, जिसको ब्रोंकस बोलते हैं। तो अब इसको क्या बोलने वाले हैं बेटा हम? ट्रैकिया। अगर हम ट्रैकिया की बात करते हैं, ट्रैकिया, ट्रैकिया से रिलेटेड कुछ पॉइंट हम आपको बताएंगे। अगर हम ट्रैकिया की बात करते हैं बेटा, ठीक है, तो trachea extend from, extend from larynx to bronchus या ब्रोंकाई, ब्रोंकाई तक एक्सटेंड करती है। और क्या खास बात है ट्रैकिया की? फिर ट्रैकिया को कोलैप्स होने से प्रिवेंट कौन करता है? तो यहां ध्यान से देखोगे कि यहां सी शेप, इसको हम इधर दिखा देते हैं, यहां सी शेप हाइलिन कार्टिलेज हैं, सी शेप हाइलिन कार्टिलेज, ठीक है, ट्रैकिया में भी होते हैं और आगे ब्रोंकस में भी होते हैं और आगे भी होते हैं, ठीक है, इनको बोलते हैं सी शेप इनकम्प्लीट डॉर्सली, समझाता हूं, hyaline cartilage, hyaline C shape hyaline cartilage incomplete dorsally. Incomplete dorsally क्यों बोला मैंने? क्योंकि बेटा इस तरीके से होंगे, यहां से तो कंप्लीट है ऐसे हाइलिन कार्टिलेज, ठीक है। इसके अगर नीचे देखोगे तो इसके नीचे तो होती है बेटा एयर पाइप ट्रैकिया, और पीछे होती है ईसोफेगस। तो पीछे ईसोफेगस है, आगे ट्रैकिया है, तो ट्रैकिया को कवर कर पाते हैं क्योंकि कंप्लीट हो ही नहीं सकते क्योंकि पीछे ईसोफेगस है, इसलिए इनकम्प्लीट होते हैं। तो आगे तो वेंट्रल साइड हो गई, पीछे डोर्सल साइड हो गई, तो कहां से इनकम्प्लीट हुए? इनकम्प्लीट डोर्सली, क्योंकि ईसोफेगस होती है पीछे। एक बात क्लियर हो गई। अब क्वेश्चन आता है, ये ट्रैकिया आगे जाकर के बाइफर्केट कर रही है, क्या हो रही है? दो पार्ट में डिवाइड हो रही है। कहां से दो पार्ट में डिवाइड होती है? टी फाइव रीजन। टी फाइव मतलब समझते हो भाई, आगे ट्रैकिया दो पार्ट में डिवाइड होगी तो पीछे वर्टिब्रल कॉलम है। वर्टिब्रल कॉलम में आप जानते हो भाई, भाई नेक वाले रीजन में सर्वाइकल वर्टिब्रल कॉलम सेवन, थोरेसिक बारह, ट्वेल्व होते हैं। तो जो फिफ्थ नंबर का थोरेसिक होता है उसके फ्रंट से ट्रैकिया बाइफर्केट करती है, इसलिए इसको टी फाइव रीजन बोलते हैं। एनसीईआरटी की लाइन है कि ट्रैकिया किस थोरेसिक वर्टिब्रल कॉलम के इन फ्रंट से बाइफर्केट करती है, टी फाइव रीजन, ठीक है। और जो दो डक्ट बनते हैं बेटा इनको हम ब्रोंकस या ब्रोंकाई बोलते हैं। ब्रोंकस बोल सकते हो या ब्रोंकाई बोल सकते हो, ब्रोंकस या ब्रोंकाई। अब ये सी शेप हाइलिन कार्टिलेज की अगर मैं बात करता हूं तो ये ट्रैकिया में भी होते हैं, ब्रोंकस में भी होते हैं, ठीक है। इनिशियल ब्रोंकस या प्राइमरी ब्रोंकस, या समझना मेरी बात, या प्राइमरी ब्रोंकाई, आगे जाकर के सेकेंडरी टर्शरी ब्रोंकाई तक देखने को मिलते हैं, और ब्रोंक्यूल में भी देखने को मिलते हैं, इनिशियल ब्रोंक्यूल, ठीक है, हाँ, उसके बाद आते हैं टर्मिनल ब्रोंक्यूल और रेस्पिरेटरी ब्रोंक्यूल, वहां नहीं होते, इनिशियल ब्रोंक्यूल तक होते हैं, जो हम आके आपको डिटेल में समझाने वाले हैं। यहां तक क्लियर हो गया, यानी ये क्लियर हो गया कि एक्चुअल में यहां पर क्या हो रहा है, ट्री लाइक स्ट्रक्चर बन रहा है, ट्रैकिया, फिर ब्रोंकस, फिर फर्दर डिवीजन हो जाएगा इसका, फिर फर्दर डिवीजन हो जाएगा इसका आगे जाकर के, फिर फर्दर डिवीजन हो जाएगा, यानी कंटिन्यू डिवीजन चलता रहेगा, ठीक है, जब तक कि एल्वियोलाई नहीं आ जाते। यानी ट्रैकिया, ट्रैकिया के बाद ब्रोंकाई, ब्रोंकाई भी तीन होंगे, ठीक है भाई, प्राइमरी ब्रोंकाई, ठीक है, सेकेंडरी ब्रोंकाई, टर्शरी ब्रोंकाई, फिर ब्रोंक्यूल होंगे, initial bronchiole, terminal bronchiole, respiratory bronchiole, ठीक है, फिर जाकर के एल्वुलर डक्ट होगी जिसमें एल्वुलर सैक लगे हुए होंगे जो मिलके बने होंगे छोटे छोटे स्ट्रक्चर, इनको बोलते हैं alveoli. It is a unit of alveoli, is a unit of, अगर मैं एल्वियोलाई की बात करता हूं, अच्छा आगे समझा देंगे इसको एल्वियोलाई में। तो यहां तक समझ में आया होगा बेटा, एक बात तो क्लियर है कि यहां से बाइफर्केट हो गया, फिर अंदर ब्रांचिंग है, ब्रांचिंग को मैं अलग दिखाने वाला हूं, ठीक है। अब लंग्स पर आ जाते हैं। अगर हम लंग्स की बात करते हैं तो ये तो राइट लंग्स है, ये लेफ्ट लंग्स है। तो राइट लंग्स में ध्यान रखना है आपको इस तरीके से, यहां पर ट्रांसवर्स फिशर भी होता है और ऑब्लिक फिशर। ऑब्लिक फिशर दिखा देते हैं यहां पर इस तरीके से, इस तरीके से। पर transverse fissure only present in right lungs. तो राइट लंग्स में कितने लोब हो गए, वन टू थ्री। लेफ्ट लंग्स में कितने लोब हो गए, वन एंड टू, क्योंकि लेफ्ट लंग्स के अंदर ओनली और ओनली एक ही फिशर या सेप्टम है, यहां पर वन दो सेप्टम है, तो कितने चैम्बर बन जाएंगे, मतलब कितने पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, थ्री। तो अगर मैं राइट लंग्स की बात करता हूं बेटा, राइट लंग्स, ठीक है, राइट लंग्स की बात करते हैं, ठीक है, इसमें कितने फिशर होते हैं, ठीक है, ट्रांसवर्स फिशर, सेप्टम भी बोल सकते हो, ठीक है, और यहां पर ऑब्लिक भी होता है, ऑब्लिक फिशर। पहली बात, कितने लोब होते हैं राइट, राइट लंग में, थ्री लोब होते हैं। ऐसी अगर मैं लेफ्ट लंग्स की बात करता हूं बेटा, लेफ्ट, तो लेफ्ट में ओनली ऑब्लिक फिशर होता है बेटा, और लोब की बात करते हैं, टू लोब होते हैं, टू टू लोब्स होते हैं बेटा, ठीक है। यहां पर लोब्स की बात करते हैं टू, यहां लोब्स की बात करते हैं थ्री। तो एक बात और ध्यान रखनी है यहां पर, ध्यान से देखोगे कि लेफ्ट लंग में एक नॉच दिख रही है, नॉच, हार्ट की प्रेजेंस की वजह से एक नॉच ये दबा हुआ है यहां पर, ये इसको बोलते हैं कार्डियक नॉच। क्या बोलते हैं इसको? कार्डियक नॉच, कार्डियक नॉच, ठीक है। अब कार्डियक नॉच की बात करता हूं, ठीक है, मेरी बात समझना। तो ये only present in, only present in, ठीक है, only present in left lungs, only present in left lung, only left lungs में देखने को मिलेगी, ठीक है। Cardiac notch only left lungs में देखने को मिलेगी। ऑब्लिक फिशर दोनों में देखने को मिलेंगे। Transverse fissure only present in right lungs. तो ये क्वेश्चन आता है कि दोनों के कॉमन सिम्टम पूछ सकता है। कॉमनली ऑब्लिक फिशर दोनों में कॉमन है, राइट का स्पेसिफिक ट्रांसवर्स फिशर, लेफ्ट का स्पेसिफिक, ठीक है, आपको कार्डियक नॉच। लोब्स दोनों में होते हैं, एक में थ्री एक में टू। तो बस ये कॉमन इस क्वेश्चन बनता है, आप कर ही पाओगे। डायफ्राम जी समझ ही रहे हो आप, ठीक है, यहां तक कोई डाउट है नहीं। ये सब कट एंड ऑफ रिब्स है, यानी आप कट करोगे थोड़ा से कैविटी को तो रिब्स दिखेंगे चारों तरफ। और यहां एक चीज और समझनी है आपको, प्लूरल मेम्ब्रेन, एक्चुअल में it is a covering of lungs. अगर मैं प्लूरल मेम्ब्रेन की बात करता हूं तो उसको बोलते हैं कवरिंग ऑफ लंग्स, कवरिंग। इसमें एक आउटर लेयर होती है, एक इनर होती है। जो आउटर होगी उसको पराइटल, आउटर वाले को पराइटल, जो बाहर वाली लेयर दिख रही है ना उसको तो पराइटल प्लूरा बुलाएंगे। देखो आउटर को दिखा देते हैं हम, जो आउटर है बेटा ये आउटर, और ये अंदर वाली क्या होगी, इनर प्लूरा। और इन दोनों के बीच में एक लिक्विड भरा होता है, इसको बोलते हैं प्लूरल फ्लूइड। और प्लूरल फ्लूइड का वर्क क्या होता है, देखो इन दोनों मेम्ब्रेन को अच्छे से बांध के रखता है, क्योंकि उसके बीच में एक एडहेशन, भाई दो कांच की स्लाइड लेना, ड्रॉप डाल देना, रखोगे आपस में चिपक जाएंगे, तो बस वही काम करता है इनको बांध के रखने का। और फ्रक्शन भाई अदर ऑर्गन से, ठीक है, फ्रक्शन को भी रिड्यूस करने में हेल्प करता है। दोनों ध्यान रखना, एनसीईआरटी की लाइन है और इंपॉर्टेंट लाइन है। तो इनर भाई जो अंदर वाली होती है, अंदर को विसरा, विसरा मतलब ऑर्गन, जो ऑर्गन से जुड़ी हुई है उसको बोलेंगे विसरल प्लूरॉन, विसरल प्लूरॉन। और जो बाहर वाली है लेटरल साइड में पराइटल, प्लूरॉन। ये सारे पॉइंट्स आ गए बेटा जिन पर क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी होती है। एकदम ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम का पूरा मैंने जो पैरा है इसी में इंक्लूड कर दिया, इसके अलावा कोई क्वेश्चन बचता नहीं है। अब ट्रैकियल वाले पे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आगे अगर आपसे कहा जाएगा कि इस पूरे ट्रैक को कितनी जोन में डिवाइड कर सकते हैं, टू जोन। कौन कौन से जोन भाई? नंबर वन हम बात करेंगे यहां पर कंडक्टिंग जोन और नंबर टू बात करेंगे हम रेस्पिरेटरी जोन। कंडक्टिंग जोन और रेस्पिरेटरी जोन, तो यहां तक समझना है आपको, कंडक्टिंग जोन और रेस्पिरेटरी जोन। इसमें आपको यह भी ध्यान रखना होगा, ठीक है, कंडक्टिंग जोन और रेस्पिरेटरी जोन, ठीक है। तो समझना होगा बेटा भाई, कंडक्टिंग जोन को कंडक्टिंग जोन बोला, क्यों बोला हमने कंडक्टिंग जोन को कंडक्टिंग जोन? कंडक्टिंग जोन को इसलिए कंडक्टिंग जोन बोला क्योंकि ये जोन इस प्रकार के, इस टाइप के एपिथेलियल टिश्यू के मिलने से बनती है जहां से डिफ्यूजन ऑफ गैसेस पॉसिबल नहीं है। रेस्पिरेटरी जोन को रेस्पिरेटरी जोन इसलिए बोला बेटा हमने क्योंकि ये वो जोन है जहां से गैसेस का डिफ्यूजन स्टार्ट हो जाता है। आप समझना मेरी बात, यानी कंडक्टिंग जोन के अंदर जो एपिथेलियल टिश्यू होते हैं वो कॉल्यूमनार, सिलिएटेड कॉल्यूमनार होते हैं, साथ में स्यूडोस्ट्रेटिफाइड तो होंगे ही बेटा, ठीक है, क्योंकि उन्हीं का मॉडिफिकेशन है। जबकि रेस्पिरेटरी जोन में जो एपिथेलियल टिश्यू होते हैं वो फ्लैट होते हैं, फ्लैटेंड, समझना मेरी बात, simple squamous epithelial tissue flat है, इजिली गैसेस का डिफ्यूजन पॉसिबल है। तो simple squamous epithelial tissue present in respiratory zone. और कंडक्टिंग जोन की बात करते हैं क्योंकि वहां से एयर का ओनली कंडक्शन हो सकता है, डिफ्यूजन नहीं हो सकता, क्योंकि टिश्यू वहां पर थिक है, कंसेप्ट है, ऐसे ही नहीं बना दिया गया, ठीक है। तो अगर हम टिश्यू की बात करते हैं तो ये आपको ध्यान रखना होगा। अगर मैं कंडक्टिंग जोन की बात करता हूं, कंडक्टिंग जोन की बात करता हूं, यहां से यहां तक ये पूरी कंडक्टिंग जोन है, यहां से और नीचे लेते हैं, यहां से यहां तक, सॉरी, यहां से यहां तक पूरी कंडक्टिंग जोन है। और कंडक्टिंग जोन की अगर हम बात करते हैं तो यहां पे एपिथेलियल टिश्यू कौन से होंगे बेटा? एपिथेलियल। तो यहां पर एपिथेलियल टिश्यू होंगे बेटा simple ciliated columnar, columnar plus pseudostratified भी होंगे, स्यूडो स्ट्रेटिफाइड, स्यूडोस्ट्रेटिफाइड तो साथ में होते ही हैं इनके ऑलवेज, ठीक है। दूसरी बात आती है भाई रेस्पिरेटरी जोन। रेस्पिरेटरी जोन को रेस्पिरेटरी जोन इसलिए बोले क्योंकि यहां पर होते हैं सिंपल ध्यान रखना सिलिएटेड नहीं होते, simple squamous epithelial tissue, squamous epithelial tissue. और आप जानते हो simple squamous epithelial tissue flattened होते हैं, फ्लैट होते हैं, इजीली गैसेस का डिफ्यूजन पॉसिबल है। तो कंडक्टिंग जोन को कंडक्टिंग जोन क्यों बोला? On the basis of tissue ciliated होते हैं और सीलिया यूनिडायरेक्शनल फ्लो करते हैं। एक तरीके से इस जोन को, ठीक है, डस्ट पार्टिकल से प्रोटेक्ट करने में हेल्प करते हैं। साथ में म्यूकस से भी लाइंड होते हैं, कोई कॉल्यूमनार एपिथेलियल टिश्यू में ही गोबलेट सेल होते हैं, बता चुके हैं। तो यानी कंडक्टिंग जोन टोटली म्यूकस से लाइंड होती है, सिलिएटेड होती है, और फंक्शन क्या है समझाता हूं मैं, ठीक है। दूसरी बात, तो इस, इसके बेस पर अगर हम आप फंक्शन की बात करते हैं एपिथेलियल टिश्यू के बेस पर, तो कंडक्टिंग जोन का पहला फंक्शन क्या है? Conduction of air from atmosphere to respiratory zone. पहला काम तो समझ में आ गया, ये कंडक्शन करा रहा है क्योंकि डिफ्यूजन पॉसिबल नहीं है। दूसरा काम क्या है? क्योंकि सिलिएटेड है, यानी ये कंडक्टिंग एयर को फॉरेन पार्टिकल से साफ करने का, क्लीन करने का काम भी करती है, ये भी ध्यान रखना है। Clear conducting air from foreign particle. इसके अलावा इंटरनल म्यूकस से लाइंड है। अगर आप ड्राई एयर को लंग्स में लेके जाते हो तो ये म्यूकस की लेयर उसको मॉइस्चराइज करेगी, उसका ह्यूमिडिफिकेशन करेगी, ठीक है। तो कभी देखा होगा ऐसे करोगे तो एयर में मॉइस्चर होगा, जो आप एयर ले रहे हो कितना भी ड्राई एटमॉस्फेयर हो तो ड्राई एयर अंदर जाएगी, पर अंदर से बाहर निकालोगे मॉइस्चराइज एयर आएगी, यानी अंदर कुछ तो ऐसा है जो एयर को मॉइस्चराइज करता है, ह्यूमिडिफाई करता है। तो नेक्स्ट फंक्शन क्या हो गया? ह्यूमिडिफिकेशन। और बहुत important function, maintain temperature of conducting zone according to body temperature. भाई बॉडी टेम्परेचर आपका फिक्स है, ठीक है, क्योंकि आप कौन हो? होम्योथर्मिक हो, ठीक है, आप वार्म ब्लडेड एनिमल हो, होम्योथर्मिक हो, तो आपको अपने बॉडी का टेम्परेचर तो कांस्टेंट है, पर आप एटमॉस्फेयर की एयर के टेम्परेचर को तो कंट्रोल नहीं कर सकते ना। आप कूल एयर होगी तो भी आप इंटेक करोगे, यानी टेम्परेचर बहुत कम है माइनस में तो ठंडी एयर अंदर जाएगी, टेम्परेचर ज्यादा है 50 तो गर्म एयर अंदर जाएगी। तो अंदर अगर गर्म या ठंडी एयर जाती है तो कहीं ना कहीं एंजाइमेटिकल एक्टिविटी पर असर पड़ेगा। तो नेचर ने कंडक्टिंग जोन बनाया, कंडक्टिंग जोन क्या करता है, जब एयर धीरे धीरे अंदर जाएगी तो उस एयर के टेम्परेचर को according to body temperature maintain कर लेगा, ठीक है। तो मेंटेन समझ, फिर, फिर समझ में आ गया होगा, maintain temperature of conducting air according to body temperature. जबकि रेस्पिरेटरी जोन का एक ही फंक्शन है, डिफ्यूजन ऑफ गैसेस। तो एक बात समझ में आ गया, कंडक्टिंग जोन को कंडक्टिंग जोन क्यों बोला और रेस्पिरेटरी जोन को रेस्पिरेटरी जोन क्यों बोला। कंडक्टिंग जोन का जो फंक्शन है according to epithelial tissue, mucus और सिलिया के बेस पर हमने इसको फोर पार्ट में डिवाइड कर दिया। अब हम बात करते हैं बेटा सी शेप हाइलिन कार्टिलेज। मैंने बताया था C shape hyaline cartilage trachea में भी मिलते हैं, C shape hyaline cartilage bronchi में भी मिलते हैं। C shape hyaline cartilage initial bronchiole, सबसे पहला क्या आएगा? इनिशियल।
इनिशियल ब्रोंकियोल, तो इनिशियल ब्रोंकियोल में भी शी शेप हाइलिन कार्टिलेज देखने को आपको मिल जाएंगे, इनिशियल ब्रोंकियोल में भी मिलेंगे। तो इनिशियल ब्रोंकियोल तक ये शी शेप हाइलिन कार्टिलेज आपको देखने को मिलेंगे, इनिशियल ब्रोंकियोल तक तो मिलेंगे ही, समझना मेरी बात। पर टर्मिनल ब्रोंकियोल में शी शेप हाइलिन कार्टिलेज नहीं होते, यानी आगे नहीं मिलेंगे। तो अगर मैं शी शेप हाइलिन कार्टिलेज की बात करता हूं, ठीक है, सी शेप कार्टिलेज प्रेजेंट इन, अब ध्यान रखना कहां से, ट्रैकिया, भाई ट्रैकिया से कहां तक, trachea to initial bronchiole, trachea to initial bronchiole, initial bronchiole. Terminal bronchiole में ये शी शेप हाइलिन कार्टिलेज नहीं होंगे, समझ गए होगे। तो सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे आपका इस सिस्टम से, एक क्वेश्चन नहीं बचेगा। एपिथेलियल टिश्यू कभी नहीं भूलोगे आप, ठीक है। फंक्शन कंसेप्चुअल है, कभी नहीं बोलोगे। कंडक्टिंग को कंडक्टिंग क्यों बोला, कभी नहीं बोलोगे। C shape hyaline cartilage initial bronchiole terminal में नहीं मिलेंगे, शी शेप, यहां तक क्लियर हो गया होगा। अब बात आती है स्ट्रक्चर ऑफ एल्वियोलाई। जब कंडक्टिंग जोन से रेस्पिरेटरी जोन स्टार्ट होता है तो रेस्पिरेटरी जोन का टर्मिनल वाला पार्ट कहां होता है, एल्वियोलाई। तो एल्वियोलाई को आप क्या बोलोगे, it is a unit of, unit of lung. भाई लंग्स की यूनिट है ये, ठीक है। कितने एल्वियोलाई होते हैं अप्रोक्सीमेटली, आप बोल सकते हो अप्रोक्सीमेटली 300 मिलियन, ठीक है, alveoli present in both lungs. जिसका एरिया, अगर एरिया की बात करते हैं तो अप्रोक्सीमेटली आप बोल सकते हो 80 टू 100 मीटर स्क्वायर, मीटर स्क्वायर इसका एरिया होता है 80 टू 100 मीटर स्क्वायर। तो समझ में आया होगा बेटा दो तीन बातें कि ठीक है, कितना भाई कितने नंबर होते हैं, कितना एरिया होता है, ये यूनिट ऑफ लंग्स बोलते हैं इसको। और एल्वियोलाई हाईली वैस्कुलर होते हैं क्योंकि उनके अराउंड ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो दिख ही रहे हैं, it is a blood vessels, blood capillary, ये एल्वियोलाई। इनके बीच में क्वेश्चन आता है कि होता क्या है यहां पर, आप बोलोगे डिफ्यूजन ऑफ गैसेस, ऑक्सीजन आ रही है, CO2 जा रही है। तो जब डिफ्यूजन हो रहा है तो कितने मेम्ब्रेन हैं इसके बीच में जो डिफ्यूजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे, नंबर ऑफ डिफ्यूजन मेम्ब्रेन, ये क्वेश्चन आता है और एनसीईआरटी में दे रखा है। नंबर ऑफ डिफ्यूजन मेम्ब्रेन, कितना नंबर है डिफ्यूजन मेम्ब्रेन का, आप बोलोगे 3। अब बताओ नंबर क्या है इनका, नंबर तो 3 हो गया, नेम क्या है, कौन कौन से 3 मेम्ब्रेन है यहां पर। अब ध्यान से देखोगे, एक मेम्ब्रेन तो आपको दिख रहा है एल्वियोलाई का अपना खुद का मेम्ब्रेन, एक मेम्ब्रेन दिख रहा है ब्लड कैपिलरी का मेम्ब्रेन, और दोनों के बीच में कौन है, basement substance like basement membrane. तो उसको मिलाकर के नंबर कितने हो जाएंगे, 3। तो नंबर 1 आप बोलने वाले हो यहां पर क्या, ठीक है, ये भी सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियल टिश्यू से मिलकर बनी होती है एल्वियोलाई, ठीक है। तो आप बोलोगे simple squamous epithelium of alveoli. Number two, भाई यहां भी सिंपल स्क्वैमस है ब्लड कैपिलरी में, पर बोलते क्या है इसको? Endothelium, endothelium of blood capillary, ये भी क्लियर है आपको। और नंबर थर्ड क्या होगा, दोनों के बीच में क्या देखने को मिल रही है? Basement membrane which present between both layer, तो उसको क्या बोलेंगे? Basement membrane, basement membrane. और इन तीनों की अगर थिकनेस पूछी जाए, पूछी जाती है क्योंकि एनसीईआरटी ने दे रखी है थिकनेस भी, ठीक है। थिकनेस पे क्वेश्चन आए तो थिकनेस भी ध्यान रखनी है आपको। थिकनेस ऑफ मेम्ब्रेन, तो आप बोलोगे लेस देन वन एम एम, यानी एक एम एम से भी कम थिकनेस होती है। ये एनसीईआरटी आपकी फिनिश हो गई। बट एक क्वेश्चन बड़ा लॉजिकल बनता है कि यहां डिफ्यूजन ऑफ गैसेस हो रहा है बेटा, तो which of the following factor effect the diffusion of gases. अब तो एक तो समझ में आ रहा होगा आपको, थिकनेस भी तो इफेक्ट डाल रही है, factor affecting the diffusion of gases. अगर मैं आपसे पूछूं factor effect the diffusion, effect the diffusion of gases, कौन कौन से फैक्टर है जो डिफ्यूजन ऑफ गैसेस को इफेक्ट करते हैं? आप बोलोगे number one thickness of diffusion membrane, number two solubility. मैंने बोला था कि नाइट्रोजन सॉल्युबल नहीं है, इसके लिए इसको डिफ्यूजन नहीं हो रहा, तो सॉल्युबिलिटी तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर ही रही है। और थर्ड मैंने बताया था पार्शियल प्रेशर, ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर यहां ज्यादा है इसलिए ऑक्सीजन नीचे जा रही है, सीओ टू यहां ज्यादा है इसलिए ऊपर जा रही है, ठीक है। तो तीनों फैक्टर ध्यान रखने हैं आपको, thickness number two, thickness of diffusion membrane, number two partial pressure, partial pressure, और नंबर थ्री ध्यान रखना है आपको सॉल्युबिलिटी, सॉल्युबिलिटी ऑफ गैसेस। ये तीनों फैक्टर बेटा रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है, डिफ्यूजन ऑफ गैसेस पर इफेक्ट डालने के लिए। यानी थिकनेस अगर थिक हो जाएगी तो डिफ्यूजन रेट बढ़ेगी या घटेगी? घटेगी। तो एक मैं ऐड कर देता हूं, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए Rate of diffusion of gases, समझना डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसके होते हैं, ये क्वेश्चन ऐसे आएगा, ठीक है। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू भाई किसके बढ़ने से, solubility and partial pressure, solubility and partial pressure, यानी अगर पार्शियल प्रेशर बढ़ेगा तो सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी, तो डिफ्यूजन बढ़ेगा, समझना, सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी तो अभी डिफ्यूजन बढ़ेगा, पर एक के इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू भी होते हैं, ठीक है, तो ऐसे भी कह सकते हो, ठीक है। It is also inversely proportional to thickness of diffusion membrane. अगर डिफ्यूजन मेम्ब्रेन की थिकनेस इंक्रीज होगी तो डिफ्यूजन रेट डिक्रीज होगा। एक बढ़ रहा है, घट रहा है, इनवर्सली एक के बढ़ने से दूसरा भी बढ़ रहा है, तो directly proportional to. Directly question बनता है, अब आप कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। फाइनली एक क्वेश्चन ये बड़ा प्यारा सा बनता है, एनसीईआरटी से ही है। देखो रिब केज और थोरेसिक चैम्बर, कंफ्यूज मत होना, रिब केज टर्म आएगा तो उसको हम पढ़ाते हैं स्केलेटल सिस्टम में, उसमें स्टर्नम, वर्टिब्रल कॉलम और रिब हमारे इंक्लूड होते हैं, केज, ठीक है। बट थोरेसिक चैम्बर की बात आती है तो चैम्बर एक एयर टाइट चैम्बर की बात कर रहे हैं। तो इस एयर टाइट चैम्बर को बनाने के लिए आपको ध्यान रखना होगा बेटा, यहां देखो ये तो लेटरल साइड हो गई भाई, ये तो वेंट्रल साइड हो गई, आगे वाली वेंट्रल साइड, आगे क्या है वेंट्रल साइड, मैं लिखा, लिख देता हूं, आगे तो वेंट्रल साइड हो गई, वेंट्रल वी, पीछे डोर्सल साइड हो गई डी, ठीक है, और बगल में क्या हो गई लेटरल साइड हो गई एल, ये लेटरल साइड हो गई, ये लेटरल साइड हो गई, ठीक है। तो अब आपको ध्यान रखना है, ठीक है, यहां लेटरल साइड पर क्या है, लेटरल साइड पर क्या दे रखा है, लेटरल साइड पर रिब्स हैं और मसल्स हैं, ठीक है, इनको रिब बोलेंगे। जबकि लेटरल साइड पर रिब्स आ गए, वेंट्रल साइड पर क्या दे रखा है, वेंट्रल साइड पर स्टर्नम दे रखा है, डोर्सल साइड पर क्या दे रखा है, वर्टिब्रल, वर्टिब्रल कॉलम दे रखे हैं डोर्सल साइड पर, वर्टिब्रल कॉलम, तो vertebral column present on dorsal side. तो आपसे, और हां अब ये समझना, डोर्सल हो गई तो ऊपर वाला एंटीरियर होगा और तो नीचे वाला क्या होगा, पोस्टीरियर या लोअर साइड ही बोल सकते हो। लोअर साइड पर क्या होता है इसको बंद करने के लिए, डायफ्राम, तो डायफ्राम लोअर साइड पर होता है, तो एक चैम्बर बन जाएगा भाई, बगल में तो रिब है, उनको कवर करने के लिए मसल्स, ठीक है, आगे स्टर्नम और पीछे वर्टिब्रल कॉलम, और लोअर साइड पर कवर कौन कर रहा है? डायफ्राम। इसके मिलने से एक एयर टाइट चैम्बर, इसको क्या बोलते हैं? थोरेसिक चैम्बर। तो क्वेश्चन आएगा, थोरेसिक चैम्बर का फॉर्मेशन डॉर्सली किससे होता है? वर्टिब्रल कॉलम। वेंट्रली किससे होता है? स्टर्नम। लेटरली किससे होता है? रिब्स। और लोअर साइड पर कौन होता है? डॉम शेप डायफ्राम। और ये जो सिस्टम है, यानी जो चैम्बर बन रहा है, इसका जो एनाटॉमिकल सेटअप है ब्रीथिंग के लिए बहुत असेंशियल है। अगर ये सेटअप नहीं होगा तो ब्रीथिंग इंपॉसिबल, क्योंकि ये एयर टाइट चैम्बर तभी तो बन पा रहा है कि रिब्स हैं, डायफ्राम है, स्टर्नम है, वर्टिब्रल कॉलम है, तब इसका वॉल्यूम इंक्रीज और डिक्रीज होगा। और ब्रीथिंग के लिए यही तो जरूरी है, क्योंकि वॉल्यूम इंक्रीज होगा तो अंदर प्रेशर डिक्रीज होगा, बाहर की एयर अंदर, क्योंकि एयर का flow always high partial pressure to low partial pressure होता है। वॉल्यूम डिक्रीज होगा, प्रेशर इंक्रीज होगा, इंटरनल एयर बाहर। सिंपल मैकेनिज्म, यही ब्रीथिंग मैकेनिज्म है। तो ध्यान रखना है, ये एनाटॉमिकल सेटअप ब्रीथिंग के लिए बहुत बहुत एसेंशियल है। अब बताते हैं मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग। भाई ब्रीथिंग होती कैसे है? It is a alternate contraction and relaxation of two types of muscles. अब कौन कौन से मसल्स इन्वॉल्व हो रहे हैं इसके अंदर मेनली, ठीक है, आप बोलोगे डायफ्राम मसल्स, ठीक है, it is also called phrenic muscles, क्योंकि डायफ्राम को फ्रेनिक भी बोलते हैं, और इंटरकॉस्टल मसल्स, कॉस्टल के बीच मिलने वाले मसल्स। तो डायफ्राम तो नीचे आ गया, वही डायफ्राम लोअर साइड, तो डायफ्राम मसल्स और इंटरकॉस्टल मसल्स के कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होने से ही क्या होता है, वॉल्यूम इंक्रीज और डिक्रीज। और वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज होगा मींस प्रेशर इंक्रीज डिक्रीज होगा, और प्रेशर इंक्रीज डिक्रीज होगा तो ऑटोमेटिकली एटमॉस्फेरिक प्रेशर अंदर और अंदर की एयर बाहर, ऑटोमेटिकली एयर का फ्लो मेंटेन रहेगा। सारा खेल प्रेशर का है, और प्रेशर किस पर डिपेंड कर रहा है? वॉल्यूम पर। वॉल्यूम किस पर डिपेंड कर रहा है? इन दो मसल्स के कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होने पर। तो अगर हम बात करते हैं एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स, तो देखो रिब्स हैं दोनों, भाई ये भी रिब्स है, ये भी रिब्स है। ध्यान से देखो, दोनों रिब्स के बीच में जो बाहर की साइड दिख रहे हैं मसल्स आपको, ये एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स हैं। जो अंदर दिख रहे हैं आपको, ये इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स हैं। ठीक है, हटाई देते हैं, समझ पाओ आप। तो एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स बाहर वाले हैं बेटा, और इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स अंदर वाले हैं। ठीक है, अगर इनमें कॉन्ट्रैक्शन होगा तो रिब को ये अपर डायरेक्शन में पुल करते हैं, ये पुलिंग ऊपर होगी, और इनमें कॉन्ट्रैक्शन होगा तो रिब्स को नीचे की डायरेक्शन में लेकर के जाएँगे, ये समझना आपको। ठीक है, यानी अगर एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, अगर ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो क्या होगा भाई, रिब्स ऊपर, समझना मेरी बात, रिब्स ऊपर उठेंगे, रिब्स ऊपर उठेंगे तो वॉल्यूम इंक्रीज होगा, थोरेसिक वॉल्यूम इंक्रीज होगा, तो इंक्रीज थोरेसिक वॉल्यूम, जबकि अगर ये रिलैक्स करेंगे, रिलैक्स, तो डिक्रीज होगा बेटा थोरेसिक वॉल्यूम, ठीक है। जबकि अगर मैं इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स की बात करता हूं जो अंदर हैं, इनमें अगर कॉन्ट्रैक्शन होगा इंटरनल तो रिब्स नीचे जाएंगे। जब रिब्स नीचे जाएंगे बेटा तो वॉल्यूम क्या हो रहा है, रिड्यूस। यानी इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो वॉल्यूम रिड्यूस होता है, जब रिलैक्स करते हैं तो इंक्रीज होता है। जबकि एक्सटर्नल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो वॉल्यूम इंक्रीज होता है, रिलैक्स करते हैं तो डिक्रीज होता है। कंसेप्ट समझ में आया होगा। तो अगर ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे बेटा तो क्या होगा, डिक्रीज होगा थोरेसिक वॉल्यूम, और अगर ये रिलैक्स करेंगे तो इंक्रीज होगा थोरेसिक वॉल्यूम। तो यहां तक एकदम क्लियर कट होना चाहिए कि किसके कॉन्ट्रैक्ट होने से क्या हो रहा है बेटा और किसके रिलैक्स होने से क्या हो रहा है। एक तो क्वेश्चन यही बनेगा, ठीक है। ये रिब केज को नीचे लेके जाएंगे, ये रिब केज को ऊपर लेके जाएंगे, ठीक है। एक बात तो ये क्लियर हो गई। इसी के इसको मैं कंसेप्चुअल और समझा देता हूं बहुत बढ़िया तरीके से, आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा। मान लो, ठीक है, ये स्टर्नम है, यहां स्टर्नम दिखा देते हैं, दिस इज अ स्टर्नम, ठीक है। और स्टर्नम से कौन कनेक्ट होगा, स्टर्नम से कनेक्शन होगा रिब का, तो रिब दिखा देते हैं, ठीक है। पहले डायफ्राम दिखा देते हैं एक, ठीक है। ये नीचे डायफ्राम है, ठीक है, ये स्टर्नम हो गया, और यहां रिब्स और दिखा देते हैं, ये ऐसे ऐसे ऐसे, दो ही दिखा देते हैं, कोई नहीं, ठीक है। और इसकी वजह से ये एक चैम्बर बनेगा, ये ऐसे और ये ऐसे, ठीक है। इस चैम्बर को हम क्या बोलने वाले हैं, थोरेसिक चैम्बर। क्या बोलने वाले हैं इसको हम, थोरेसिक चैम्बर। इसको थोड़ा सा हटा दो, ये ऐसे ऐसे, ठीक है। ये थोरेसिक चैम्बर का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है। ये रिब्स हो गए जो स्टर्नम से जुड़े हुए हैं, एकदम सिंपल दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, यहां तक हर चीज समझ में आ रही होगी। तो ये तो बेटा क्या हो गया, डायफ्राम। ये क्या दिख रहे हैं बेटा, रिब्स, और बीच वाला क्या दिख रहा है आपको, स्टर्नम, ये आपको पता है, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूं कि बेटा यहां हम डायफ्राम के मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट कराते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कराएंगे तो डायफ्राम फ्लैट हो जाएगा। डायफ्राम क्या हो जाएगा, बिकम फ्लैट इन।
जैसे अब डायफ्राम रिलैक्स केस में रिलैक्स, अभी कॉन्ट्रैक्टेड नहीं है, कॉन्ट्रैक्शन होता है तो मसल एक दूसरे के ऊपर स्लाइड करते हैं, ये हम मैकेनिज्म आगे बताएंगे, स्लाइडिंग, ठीक है, फिलामेंट थ्योरी। अगर मसल स्लाइड करेंगे, ये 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 डायफ्राम क्या हो गया, फ्लैट, रिलैक्स करेंगे dome shape, flat, dome shape. तो अगर, अगर डायफ्राम के मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो डायफ्राम बिकम फ्लैट, और अगर एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो रिब्स कहां जाएंगे, ऊपर। ये रिब्स ऐसे ऐसे ऊपर गए, ये भी रिब्स कहां गए, ऊपर, ये रिब्स भी कहां गए, ऊपर, और ये रिब्स भी कहां गए, ऊपर, जब एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। बट इसकी वजह से स्टर्नम भी लिफ्ट अप हो जाता है। एनसीईआरटी की लाइन और पूछी भी गई है। यानी अगर डायफ्राम मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तब कंडीशन ये है, और जब एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो कंडीशन ये है। ये अब देखो ये वॉल्यूम यहां पहुंच गया अगर इन दोनों में कॉन्ट्रैक्शन होगा। अगर डायफ्राम मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो वॉल्यूम ये इंक्रीज हो गया, और एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो वॉल्यूम ये इंक्रीज हो गया। बिल्कुल समझना आर-, आर-, आराम से। तो ये वाला पार्ट हम एंटीरियर मान लो, तो नीचे वाले पार्ट को क्या मानोगे, पोस्टीरियर, ये पोस्टीरियर हो गया, ठीक है। तो पहले समझो, अगर डायफ्राम के मसल्स कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करते हैं तो वॉल्यूम किस एक्सिस में इंक्रीज डिक्रीज होता है, एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस। समझना मेरी बात। तो यहां पर क्या हो रहा है, increase thoracic volume in anterior posterior axis, in anterior posterior axis, ठीक है। क्यों हो रहा है बेटा, due to contraction of, contraction of diaphragm muscles, diaphragm muscles. अगर डायाफ्राम मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होगा तो वॉल्यूम किस एक्सिस में इंक्रीज डिक्रीज होगा, एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस। एकदम दिमाग में सेट कर लेना भाई, diaphragm contract relax, contract relax, anterior posterior axis में वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज। अब हम बात करते हैं एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स। ये ऐसे समझ पाओगे, मान लो एक बकेट है, ये बकेट, ये इसका हैंडल, ठीक है। मानो एक हैंडल और लगा देते हैं, एक हैंडल और लगा देते हैं। ये हैंडल देखो आगे तो यहां जुड़ा हुआ है, पर पीछे कहां जुड़ा हुआ होगा, इधर, ठीक है। पीछे मान लो, अब हम इसको कंपाइल कर रहे हैं अपने किससे, पीछे है वर्टिब्रल कॉलम, आगे है स्टर्नम, ये है रिब्स, यानी हमारे रिब्स आगे वेंट्रल साइड में तो स्टर्नम से जुड़े हुए होते हैं और डोर्सल साइड में वर्टिब्रल कॉलम से जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। अगर आप रिब्स को ऊपर उठाओगे, मींस हैंडल को ऊपर उठाओगे, तो हैंडल वेंटर वेंट्रल और डोर्सल साइड में जुड़ा हुआ है, यानी अगर हैंडल को ऊपर उठाओगे तो जो वॉल्यूम इंक्रीज होगा वो वेंट्रल से डोर्सल या डोर्सल से वेंट्रल, समझ रहे ना मेरी बात। यानी आप बोलोगे अगर एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होगा तो volume increase in dorso ventral axis, समझना मेरी बात कि बेटा अगर एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो रिब्स अप डायरेक्शन में जाएंगे, पर रिब जुड़े कहां हैं भाई, आगे जुड़े हैं वेंट्रल साइड में और पीछे जुड़े हैं डोर्सल साइड में, तो volume increase in dorso ventral axis, समझ गए होगे। तो यहां जो वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है बेटा वो कहां हो रहा है, किस एक्सिस में हो रहा है, इंक्रीज थोरेसिक वॉल्यूम इन, अब आप बोलोगे dorso ventral axis, dorso ventral axis due to, किसकी वजह से, due to contraction of, contraction of external intercostal muscles. और जब ऐसा होता है तो ध्यान रखना स्टर्नम और रिब्स दोनों ही लिफ्ट अप होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करने की वजह से दोनों का क्या हो रहा है, लिफ्ट अप, लिफ्ट अप। ये क्वेश्चन आता है कि अगर एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो स्टर्नम और रिब्स बोथ ही लिफ्ट अप होंगे बेटा, ठीक है, तभी तो थोरेसिक वॉल्यूम बढ़ेगा। आप देख भी सकते हो, करोगे तो आपका स्टर्नम अप डायरेक्शन में जाएगा, ठीक है, क्योंकि थोरेसिक वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है। तो अब समझ में आ गया कि अगर डायफ्राम मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो volume increase in anterior posterior axis, external intercostal muscles contract करते हैं तो volume increase in dorso ventral axis. दोनों एक्सिस में वॉल्यूम बढ़ेगा, मींस अंदर प्रेशर कम होगा, रिड्यूस होगा। एटमॉस्फेयर प्रेशर ज्यादा है, अंदर प्रेशर कम, एयर कहां से आएगी, एटमॉस्फेयर से हमारी कैविटी में। क्लियर है बिल्कुल। जब दोनों ही रिलैक्स करेंगे वॉल्यूम कम होगा, प्रेशर बढ़ेगा, इंटरनल एयर बाहर। यही तो है नॉर्मल ब्रीथिंग, यानी इन दो मसल्स का अल्टरनेट कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन। कॉन्ट्रैक्ट करेंगे वॉल्यूम बढ़ेगा, रिलैक्स करेंगे वॉल्यूम घटेगा। तो नॉर्मल ब्रीथिंग में बस इन्हीं का कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन है। समझ में आएगा इट कॉन्सेप्ट। तो किस एक्सिस में क्या हो रहा है ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो अगर हम फाइनली बात करते हैं इंस्पायरेशन, देखो इंस्पायरेशन एक्टिव प्रोसेस है पैसिव, तो ध्यान रखना कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है तो एक्टिव बोलोगे, एक्टिव प्रोसेस है। तो ये हो क्या रहा है इसके अंदर, तो आप समझ ही चुके हो इसमें हो क्या रहा है बेटा। आप बोलोगे कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम मसल्स, तो किस एक्सिस में वॉल्यूम इंक्रीज होगा भाई, increase volume in anterior posterior axis, ठीक है। और क्या होगा साथ साथ में, Contraction of external intercostal muscles. Again volume किस एक्सिस में इंक्रीज होगा? Increase thoracic volume in dorsoventral axis. बस इन दोनों की वजह से क्या होने वाला है भाई? टोटल थोरेसिक वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा। जब वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा तो प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा। जब ऐसा हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली बाहर की एयर अंदर, इसी को तो बोलते हैं क्या? इंस्पायरेशन। समझ में आ गया होगा कि इंस्पायरेशन हो कैसे रहा है। तो सिंपल मैकेनिज्म में खत्म। एनसीईआरटी का डायग्राम आपको समझना है। एनसीईआरटी का डायग्राम क्या कर रहा है? देखो यहां रिब्स कहां जा रहे हैं? ऊपर। रिब्स कहां जा रहे हैं? ऊपर। डायफ्राम कहां जा रहा है? नीचे। डायफ्राम कहां जा रहा है? नीचे। यानी थोरेसिक वॉल्यूम इंक्रीज, इसलिए बाहर की एयर कहां कर रही है? एंटर, अंदर कर रही है। ये एयर की एंट्री हो रही है। वॉल्यूम ऑफ थोरैक्स क्या हो रहा है बेटा? इंक्रीज हो रहा है। तो ये डायग्राम किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? इंस्पायरेशन। ये ध्यान रखना है, एरोस, एरोस क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अगर मैं एक्सपायरेशन की बात करता हूं तो बस कॉन्ट्रैक्ट की जगह क्या कर दोगे? रिलैक्स, सिंपल। अगर मैं एक्सपायरेशन की बात करता हूं तो क्या होगा एक्सपायरेशन के अंदर? कुछ भी नहीं, ठीक है। Both muscles are relax, both muscles are relax. जब दोनों के दोनों रिलैक्स हो जाएंगे बेटा तो क्या हो जाएगा? डिक्रीज थोरेसिक वॉल्यूम। भाई थोरेसिक वॉल्यूम कम हो जाएगा। जब थोरेसिक वॉल्यूम कम होगा बेटा तो इंक्रीज थोरेसिक प्रेशर, प्रेशर बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली इंटरनल एयर कहां जाएगी? बाहर। इसी को बोलते हैं एक्सपायरेशन। दोनों ही रिलैक्स कर रहे हैं बेटा यहां पर, तो कैसी मैकेनिज्म हो गई? पैसिव। भाई मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है एक्टिव, रिलैक्स हो रहा है पैसिव। देखो डायग्राम भी रिप्रेजेंट कर रहा है एनसीईआरटी का। कहां जा रहे हैं? नीचे। ये कहां जा रहा है? ऊपर। वापस डोम शेप। वॉल्यूम क्या हो रहा है? डिक्रीज। तो एयर कहां? बाहर। Expulsion of air from lungs to atmosphere, it is represent expiration. पर एक होता है फोर्सफुल एक्सपायरेशन, जैसे बाबा रामदेव कराते हैं कपाल भाती, या आप तेजी से ब्रीथिंग बाहर निकालते हो, तेजी से आप फोर्सफुली एक्सपायर करते हो, तो उसमें आप इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स यूज करते हो, एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स यूज नहीं करते। वो नॉर्मल ब्रीथिंग में पार्टिसिपेट करते हैं एक्सटर्नल और डायफ्राम मसल्स, और फोर्सफुल ब्रीथिंग के अंदर आप क्यों क्या करना होगा? फोर्सफुली एयर बाहर निकालनी होगी, तो वॉल्यूम को नॉर्मल से भी कम करना होगा। तो आप क्या यूज करने वाले हो? इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स। तो इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स आपके रिब केज को और नीचे लेके आते हैं, वॉल्यूम को और रिड्यूस करते हैं। जब वॉल्यूम रिड्यूस होगा तभी तो एयर फोर्सफुली बाहर आएगी, इसी को तो बोलते हैं फोर्सफुल एक्सपायरेशन। तो forceful expiration again active process है, अगेन एक्टिव प्रोसेस है।
एक्टिव प्रोसेस है। इसमें हो क्या रहा है बेटा? इसमें बेटा कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, contraction of number one internal intercostal muscles. अब एक्सटर्नल नहीं है, ध्यान रखना, और यहां पर डायफ्राम मसल्स नहीं आएंगे, अब एब्डोमिनल मसल्स, एब एब्डोमिनल मसल्स। बाबा रामदेव को देखा होगा कपालभाति करते हुए, तो वो पेट के स्ट्रोक देखा होगा, आपकी एब्डोमिनल मसल्स जो बेली के मसल्स होते हैं वो अंदर प्रेस करते हैं, ठीक है। जो वो अपने आप अंदर होते हैं तो वॉल्यूम और कम होता है, मतलब हेल्प मिलती है, तो डायफ्राम ऊपर उठ जाता है तो और वॉल्यूम कम होता है, ऑटोमेटिकली एयर फोर्सफुली बाहर, ठीक है। तो यहां पर जो यूज होने वाले हैं इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स और एब्डोमिनल मसल्स, ये यूज होंगे बेटा। तो इससे क्या होगा, डिक्रीज, डिक्रीज नहीं बहुत ज्यादा डिक्रीज थोरेसिक वॉल्यूम, और जब थोरेसिक वॉल्यूम डिक्रीज होगा तो क्या होगा, forceful expulsion of air, forceful expulsion of air, इसी को तो बोलते हैं फोर्सफुल, ठीक है, एक्सपायरेशन। तो यहां पर मसल्स चेंज हो गए, बस ये ध्यान रखना है आपको। फिनिश, एकदम कंसेप्ट आपके ब्रेन में सेट हो गया होगा। अगला हम कंसेप्ट लेके चल रहे हैं रेस्पिरेटरी वॉल्यूम एंड कैपेसिटीज। इस पर क्वेश्चन आता है, ठीक है, आप पढ़ भी चुके होगे, क्वेश्चन देखा भी होगा, आता भी है, ठीक है। क्विक रिवीजन कराते हैं तो पहले पता होना चाहिए कि respiratory volumes and capacity, volume का मतलब है, रेस्पिरेटरी का मतलब है हमारे लंग्स के वॉल्यूम और लंग्स की कैपेसिटी को मेजर करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, क्या बोलते हैं इसको, स्पायरोमीटर। दिख भी रहा होगा आपको, दिस इज स्पायरोमीटर, ये दिख रहा है ना, इसको क्या बोलते हैं, स्पायरोमीटर, स्पायरोमीटर। तो स्पायरोमीटर यूज करते हैं हम इसको मेजर करने के लिए। और जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है, दिख रहा होगा, this a graphical representation of, ठीक है, आपकी ब्रीदिंग का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन स्पायरोग्राम। तो spiro, spirogram is a graphical representation of, ठीक है, पल्मोनरी वॉल्यूम एंड कैपेसिटी। तो ये आपको दिख रहा है ना, दिस इज स्पायरोग्राम। और spirometer is a instrument which used for measure pulmonary volume and capacity. तो स्पायरोग्राम एंड स्पायरोमीटर आप समझ गए होंगे। तो इसी के बेस पर हम इस ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन की स्टडी करेंगे, ठीक है, और इसके बेस पर हम आइडेंटिफाई करेंगे कि वॉल्यूम क्या होते हैं और कैपेसिटी क्या होती है। देखो, तो ये तो हो गया स्पायरोग्राम, ठीक है, स्पायरोग्राम रिप्रेजेंट हमने बीच में कर दिया। इधर देखेंगे हम वॉल्यूम और उधर हम लिखेंगे कैपेसिटीज। तो स्टार्ट करते हैं बेटा, समझो, ये समझने का एकदम दिमाग में सेट कर लेना, ठीक है, एक भी पॉइंट नहीं छोड़ रहा, हर पॉइंट कंसेप्चुअल आपके ब्रेन में सेट करने वाला हूं, बट आप ध्यान कितना देते हो ये आप पर डिपेंड करता है, ठीक है।
सबसे पहले हम बात करते हैं, जब आप नॉर्मल कंडीशन में होते हो तब आप कुछ एयर लेते हो, कुछ एयर निकालते हो, कुछ एयर लेते हो, कुछ एयर निकालते हो, नॉर्मल ब्रीथिंग। तो नॉर्मल ब्रीथिंग जब आप करते हो तो जो एयर ले रहे हो निकाल रहे हो बेटा, इसको बोलते हैं हम टाइडल वॉल्यूम। क्या बोलते हैं हम? टाइडल वॉल्यूम। शॉर्ट में बोलते हैं इसको टीवी। क्या बोलते हैं इसको? टीवी। टी शॉर्ट फॉर्म ध्यान रखनी है, शॉर्ट फॉर्म पे ही क्वेश्चन आएगा, टीवी टाइडल वॉल्यूम। तो टाइडल वॉल्यूम कितना होता है? ये होता है बेटा 500 एमएल, यानी amount of air which inspire या एक्सपायर ड्यूरिंग नॉर्मल ब्रीथिंग, इसको क्या बोलते हैं हम? टाइडल वॉल्यूम, जो कितना होता है बेटा? 500 एमएल होता है। एक बात क्लियर है, आप ले रहे हो 500, 500 निकाल रहे हो, 5 ले रहे हो, 5 निकाल रहे हो, 5 ले रहे हो, 5 निकाल रहे हो। पर अब मैं आपसे बोलता हूं कि बेटा बहुत हुआ, टाइडल ले लो, पहले टाइडल ले लो, टाइडल ले लिया आपने, सर ले ली टाइडल। अब मैं आपसे कहूंगा बेटा टाइडल के बाद, ठीक है, टाइडल के बाद भाई additional volume of air, additional volume of air ना, टाइडल के बाद additional volume of air which forcefully inspire after tidal volume. तो टाइडल वॉल्यूम के बाद आप फोर्सफुली जितना भी वॉल्यूम इंस्पायर कर सकते हो मैक्सिमम यहां तक कर सकते हो, बस समझ रहे हैं। इसको बोलते हैं इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, आईआरवी, समझना। तो यहां से यहां तक जो भी कुछ है यह है बेटा IRV, inspiratory reserve volume, IRV, inspiratory reserve volume, जो कितना होता है इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, ये आपको ध्यान रखना है टू फाइव डबल जीरो से लेकर के थ्री थाउजेंड एम एल। ये भी क्लियर हो गया आपको, ठीक है, यहां तक भी कोई डाउट नहीं है आपको, ठीक है। तो मैंने बताया ना बेटा, volume of air which inspire, inspire, inspire and expire, inspire या expire during normal breathing, tidal volume. और आफ्टर टाइडल आप जितना फोर्सफुली इंस्पायर कर सकते हो, आईआरवी, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, ठीक है। अब मैं आपसे कहूंगा बेटा आईआरवी को निकाल दो, आपने कहा सर निकाल दिया, टीवी को भी निकाल दो, सर निकाल दिया। अब मैं आपसे कहूंगा बेटा टीवी के बाद, टीवी निकालने के बाद, टाइडल वॉल्यूम निकालने के बाद additional volume of air which forcefully expire after tidal volume, ये टाइडल वॉल्यूम के बाद आप जो फोर्सफुली एक्सपायर कर पा रहे हो, टाइडल वॉल्यूम के बाद आप जो भी फोर्सफुली एक्सपायर कर पा रहे हो, उसको क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं बेटा expiratory reserve volume, ERV, expiratory reserve volume, जो कितना होता है अप्रोक्सीमेटली आप बोल सकते हो 1000 से लेकर के 1100 एमएल। तो इसको बोलते हैं एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, यानी टाइडल के बाद, टाइडल के बाद एडिशनल वॉल्यूम जो आप निकालते हो, ठीक है, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, बट फिर भी कुछ रह जाता है जो नहीं निकलता, क्योंकि लंग्स ये निकल गया तो लंग्स कोलैप्स कर जाएंगे, लंग्स को मेंटेन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि लंग्स में नेगेटिव प्रेशर होता है। भाई नेगेटिव प्रेशर का मतलब है वैक्यूम ऑलवेज प्रेजेंट है, उसको फिल करने के लिए कुछ एयर ऑलवेज हमारे लंग्स में रहेगी, रेजिडुअल जो always present in our lungs. तो कितना, इसको क्या बोलते हैं, आर वी, आर वी, इसको निकाला नहीं जा सकता, ठीक है, डेथ होने के बाद ही निकलता है, बर्थ से लेकर के डेथ तक मेंटेन रहता है। रेजिडुअल वॉल्यूम जो कितना होता है, ऐसे याद रखना 1100, वही 1000 टू 1100, तो आप ध्यान रखना 1100 टू 1200 एम एल। अब याद रहेगा 1 11 11 12। रेजिडुअल वॉल्यूम क्यों होता है, ड्यू टू नेगेटिव प्रेशर। कौन रिस्पॉन्सिबल होगा, due to, due to negative pressure. Negative pressure की वजह से ये हमारे लंग्स में ऑलवेज प्रेजेंट होता है। तो वॉल्यूम सारे एकदम क्लियर होंगे बेटा, ठीक है। अब बात करते हैं, बस वॉल्यूम आप याद कर लो, फिर कैपेसिटी तो 2 मिनट में याद हो जाएंगे। अब कैपेसिटी, अब देखो कैपेसिटी की बात कर लेते हैं। देखो सबसे पहले हम बात करेंगे आपकी इंस्पायरेटरी कैपेसिटी। देखो इंस्पायरेटरी और एक्सपायरेटरी कैपेसिटी निकालने के लिए पहले आपको नॉर्मल आना पड़ेगा, मतलब टाइडल पर आना पड़ेगा। तो अब मैं आपसे कहता हूं कि आपकी एयर को इंस्पायर करने की कैपेसिटी क्या है नॉर्मल होते हुए। तो नॉर्मल का मतलब है आप कहां पर हो, टाइडल पर हो। टाइडल पर होते हुए आप क्या-क्या इंस्पायर कर सकते हो। आपको कोई सर मैं टीवी इंस्पायर कर सकता हूं और आईआर भी इंस्पायर कर सकता हूं, क्या इसके अलावा कुछ और इंस्पायर कर सकते हो? ना बेटा, लास्ट लिमिट आपकी यही है। यानी आपकी इंस्पायरेटरी कैपेसिटी, क्षमता, एयर को लंग्स में लेने की क्षमता, पर कहां से, नॉर्मल होते हुए, समझ रहे हो, टाइडल से। तो आप बोलोगे दो ही वॉल्यूम ले सकते हो, तो इसको बोलते हैं हम इंस्पायरेटरी कैपेसिटी, जो क्या होगी, TV plus I R V. Calculation करने की जरूरत, याद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप टीवी आप जानते हो 500 होता है और आईआरवी आप जानते हो मैक्सिमम 3000 होता है, तो कैपेसिटी कितनी हो गई, 3500। इसको याद नहीं करना चाहिए तो अपने आप याद रहेगी, बस आपको वो वॉल्यूम याद रखने हैं और कंसेप्ट याद रखना है यहां पर, ठीक है। जैसे मैं आपसे कहूं बेटा कि आपकी एक्सपायरेटरी कैपेसिटी कितनी है, तो आप कहोगे सर पहले नॉर्मल तो आ जाए, मैंने आ जाओ बेटा, ठीक है, टाइडल, टाइडल वाली कंडीशन पर आ जाओ, ठीक है, आ गए आप। अब आप टाइडल निकाल सकते हो और एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम निकाल सकते हो, रेजिडुअल वॉल्यूम तो निकाल ही नहीं सकते ना, वो तो आफ्टर डेथ निकलेगा, ठीक है। यानी अगर आपसे कहा जाए कि आपकी एक्सपायरेटरी कैपेसिटी, तो आप यहां से मेजर करोगे और यहां तक करोगे, ये क्या होगी आपकी एक्सपायरेटरी कैपेसिटी।
तो एक्सपायरेटरी कैपेसिटी यानी एयर को लंग से बाहर निकालने की क्षमता कहां से? नॉर्मल कंडीशन से। Volume of air which forcefully expire, समझना मेरी बात, जिसको हम फोर्सफुली एक्सपायर करते हैं, ठीक है, कहां से आप बोलोगे फ्रॉम, ठीक है, कह सकते हो नॉर्मल कंडीशन से, तो उसको हम क्या बोलेंगे? आपकी एक्सपायरेटरी कैपेसिटी। तो expiratory capacity is equal to क्या जाएगा? TV plus E R V, TV plus E R V. तो टीवी आप जानते हो 500 और ईआरवी आप जानते हो कितना था, मैक्सिमम वैल्यू ईआरवी की 1100, तो 500 1100 कितना हो गया ये आप समझ गए, 1600 एमएल। तो इसको याद नहीं करना, ये तो ऐसे ही याद हो जाएगा। चलो दोनों तो समझ में आ गए, आपकी इन करने की कैपेसिटी, आपकी आउट करने की कैपेसिटी फ्रॉम टाइडल वॉल्यूम। अब हम आपसे कहते हैं कि आपकी वाइटल कैपेसिटी क्या है, वाइटल जो आपकी वाइटेलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, यानी maximum in and maximum out, इसके बीच की जो भी कैपेसिटी होगी वाइटल कैपेसिटी। देखो अब हम वाइटल की बात करते हैं, यानी यहां से यहां तक जो भी कुछ दिख रहा है आपको, ऑल आर वाइटल। तो अगर आपसे वाइटल कैपेसिटी की बात की जाती है, समझना this is a vital capacity, vital capacity. तो वाइटल कैपेसिटी का मतलब होता है volume of air which forcefully inspire, forcefully inspire after forceful expiration. पूरा पहले निकाल दो, पूरा निकाल दो, यहां तक निकाल दिया। अब मैक्सिमम कितना आप इन कर सकते हो, यहां तक कर सकते हो, ये आपकी क्या हो गई वाइटल कैपेसिटी। या ऐसे भी कह सकते हो volume of air which forcefully expire after forceful inspiration. पहले गहरी सांस ले लो, फिर गहरी सांस निकालो, तीनों वॉल्यूम आप निकाल दोगे। इसी को वाइटल कैपेसिटी बोलते हैं, जिसमें टीवी भी आ गई बेटा, प्लस I R V भी आ गया, प्लस ई आर वी भी आ गया, तीनों को जोड़ देंगे तो बोलते हैं वाइटल कैपेसिटी। समझ गए होगे। अब बात करते हैं हम बेटा फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी। बच्चा बस यही पूछता है, इसी को समझा रहा हूं मैं आपको। फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी देखो यहां से यहां तक, एफआरसी, इस पर क्वेश्चन भी बहुत आते हैं, इसको बोलते हैं एफ आर सी। क्या होती है एफआरसी? फंक्शनल, फंक्शनल का मतलब आप ब्रीथिंग करते रहो, फंक्शनल का मतलब आप ब्रीथिंग मोड में हो, ब्रीथिंग मोड में रहते हुए, ब्रीथिंग मोड में रहते हुए कितना एयर आप लंग्स में रोक सकते हो, रेजिडुअल कैपेसिटी। फंक्शनल रहते हुए, ब्रीथिंग करते हुए आपके लंग्स में एयर को होल्ड करने की कैपेसिटी, तो आप टाइडल लो टाइडल निकालो, भाई टाइडल लो टाइडल निकालो। आप टाइडल ले रहे हो निकाल रहे हो, तो लंग्स में क्या क्या है, तो लंग्स में आप जानते हो यहां से यहां तक एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम लंग्स में ही तो है, और रेजिडुअल वॉल्यूम तो always present in our lungs. यानी आपकी फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी की अगर बात करता हूं बेटा तो इसमें दोनों वॉल्यूम आ जाएंगे, यानी इसको ले रहे हो उसी को निकाल रहे हो, इसको नहीं निकाल रहे, इसको नहीं निकाल रहे, ये तो लंग्स में ही है और ये लंग्स में ऑलवेज प्रेजेंट रहती है। तो आप क्या जोड़ोगे, यहां जोड़ने वाले हो आप expiratory reserve volume plus residual volume, इन दोनों को मिला दोगे तो क्या बन जाएगी आपकी रेजिडुअल, फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी बन जाएगी आपकी। आप समझ गए होंगे फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी क्या है। अगर मैं आपसे कहूं बेटा, ठीक है, टोटल लंग कैपेसिटी क्या है आपकी, तो टोटल का मतलब है चारों को जोड़ दोगे, यहां से यहां तक चारों को अगर ऐड कर दोगे तो आपकी टोटल लंग कैपेसिटी आ जाएगी, ठीक है, इसमें तो कोई डाउट होगा ही नहीं। T L C total lung capacity, तो चारों को जोड़ दो भाई, ऐसे भी लिख सकते हो vital capacity plus residual volume. अगर वाइटल कैपेसिटी में रेजिडुअल वॉल्यूम जोड़ दोगे तो चारों तो आ गए बेटा, वाइटल कैपेसिटी में तीन हो गए, रेजिडुअल वॉल्यूम में नीचे वाला आ गया, तो टोटल को मिला के क्या बोलेंगे इसको, टोटल लंग कैपेसिटी, यानी tidal volume, IRV, ERV and residual volume. यहां तक एकदम क्लियर होगा, ये वॉल्यूम हो गए, ये कैपेसिटी हो गई, डायरेक्ट क्वेश्चन मिल जाएगा आपसे, पूछा जाएगा which of the following, मैं लिख ही देता हूं, चलो एक क्वेश्चन और आता है बेटा, पल्मोनरी वेंटिलेशन, एनसीईआरटी के पहले ही पैरा में रखा है पल्मोनरी वेंटिलेशन, नाम में छुपा हुआ होगा पल्मोनरी वेंटिलेशन, यानी लंग से, तो pulmonary ventilation is equal to होता है rate of breathing, rate of breathing into tidal volume. भाई आप एक मिनट में कितने बार ब्रीथिंग करते हो, एनसीईआरटी की लाइन है 12 टू 16 टाइम करते हो, ठीक है, ये आपकी रेट ऑफ ब्रीथिंग है। और एक ब्रीथिंग में आप क्या किसको ले रहे हो निकाल रहे हो, टाइडल वॉल्यूम को ले रहे हो निकाल रहे हो, आप समझ रहे हो ना मेरी बात। यानी नॉर्मल कंडीशन में आप टाइडल को ले रहे हो, टाइडल को निकाल रहे हो, तो एक मिनट में कितने बार आप टाइडल वॉल्यूम निकाल रहे हो ले रहे हो, ठीक है, तो आप बोलोगे 12 से 16 बार, तो आपकी ये क्या हो गया, पल्मोनरी वेंटिलेशन रेट हो गई। आप समझ पा रहे हो ना मेरी बात, ठीक है, तो ये पल्मोनरी वेंटिलेशन रेट बोलेंगे पर मिनट, ठीक है, तो एनसीईआरटी में इसको दे रखा है, अप्रोक्सीमेटली इसका इंटू कर दोगे जो आएगा वो क्या हो जाएगा, rate of breathing, rate of breathing पर मिनट। इसी को हम rate of breathing per minute भी बोल सकते हैं, पल्मोनरी वेंटिलेशन भी बोल सकते हैं, ठीक है। डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाता है। एक क्वेश्चन और बनता है, which of the following volume या capacity which not measure by spirometer. तो आप किसको स्पायरोमीटर से मेजर नहीं कर सकते? भाई रेजिडुअल वॉल्यूम को स्पायरोमीटर से मेजर नहीं कर सकते, क्योंकि ये तो ऑलवेज लंग्स में ही रहता है। स्पायरोमीटर से उसी को मेजर कर सकते हो जिसको आप बाहर निकाल पा रहे हो, रेजिडुअल वॉल्यूम। पर कैपेसिटी, ऐसी कोई भी कैपेसिटी जिसमें रेजिडुअल वॉल्यूम है उसको स्पायरोमीटर से मेजर नहीं कर सकते। तो देखो इसमें भी रेजिडुअल वॉल्यूम है और इसमें भी रेजिडुअल वॉल्यूम है, यानी एफआरसी और टीएलसी को आप स्पायरोमीटर से मेजर नहीं कर सकते, ध्यान रखना है आपको। एक पार्ट हमारा ये कंप्लीट हो गया। अब हम स्टार्ट करते हैं EXCHANGE OF GASES, ठीक है। इसकी बात करते हैं EXCHANGE OF GASES, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बच्चे कंफ्यूज भी होते हैं इसके अंदर, एनसीईआरटी का डायग्राम ही उठा लेते हैं। अब सम-, समझना इसको, समझ में आ गया तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। इंस्पायरेटरी एयर, एक्सपायरेटरी एयर, समझना। तो पहले पता होना चाहिए कि एटमॉस्फेयर में एयर का, अगर मैं बात करूं आपसे एटमॉस्फेयर की, एटमॉस्फेयर में आप जानते हो, यहां हम फोकस करने वाले हैं सिर्फ दो ही पर। अगर मैं एटमॉस्फेयर में आपसे पूछूं पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन कितना होता है, तो आपको पता होना चाहिए 159 एम एम एच जी, ठीक है। एटमॉस्फेयर में पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 कितना होता है, तो ये आपको पता होना चाहिए 0.3 एम एम एच जी। ये पार्शियल प्रेशर की बात कर रहा हूं, ठीक है। परसेंटेज आप जानते ही हो, परसेंटेज तो हर बच्चे को पता ही होती है भाई, परसेंटेज कितनी होती है एटमॉस्फेयर के अंदर, यहां आप जानते हो यहां परसेंटेज कितनी होगी भाई, 21% ऑक्सीजन होती है, ठीक है, 21% तो ऑक्सीजन होती है और अप्रोक्सीमेटली 0.04% CO2 होती है, ये तो पता ही है। रिमेनिंग नाइट्रोजन, ठीक है। टोटल पार्शियल प्रेशर कितना होता है एयर का, टोटल पार्शियल प्रेशर जो एयर का होता है, एयर का 760 एम एम एच जी, ये आपको पता ही है। ये एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन और CO2 का पार्शियल प्रेशर है जो हर बच्चे को पता होता है, तो आपको भी ध्यान रखना है। ये वो पार्शियल प्रेशर है जिसको आप क्या कर रहे हो, इसको आप ड्यूरिंग इंस्पायरेशन अपने लंग्स में लेकर के जा रहे हो, ये अपने लंग्स में लेके जा रहे हो। तो लंग्स में जो एयर लेके जा रहे हो आप बेटा, उसमें ऑक्सीजन कितना है, ऑक्सीजन है 159 एम एम एच जी, CO2 कितना है 0.3 एम एम एच जी। पर लंग्स में आते आते, लंग्स में आते आते क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन तो कम हो जाएगी 104, CO2 बढ़ जाएगी 40 एम एम एच जी। ऐसा क्यों?
कोई कंटिन्यू ऑक्सीजन कहां जा रही है? डिफ्यूज हो रही है ऑक्सीजनेटेड ब्लड में, और कंटिन्यू CO2 कहां जा रही है? लंग्स में। इसलिए CO2 का पार्शियल प्रेशर बढ़ जाएगा और ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर यहां आकर के घट जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि एल्वोलाई के अंदर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर, ऑक्सीजन का कितना होगा? ठीक है, 104 mmHg, CO2 का कितना होगा? CO2 का 40 mmHg इन एल्वियोलस या एल्वियोलाई। चलो ठीक है, अब समझना यह होगा कि यहां हो क्या रहा है, डिफ्यूजन ऑफ गैसेस, क्योंकि ये कैसा ब्लड है भाई? पल्मोनरी आर्टरी में कैसा ब्लड होता है? डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ये तो आप जानते ही हो, ठीक है। पल्मोनरी वेन में कैसा ब्लड होता है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ये भी आपको पता है, ठीक है। तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में अगर मैं आपसे पूछूं कि ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर क्या होगा, CO2 का क्या होगा, भाई डीऑक्सीजनेटेड है तो ऑक्सीजन कम होगा, CO2 ज्यादा होगा। ज्यादा का मतलब 45 mmHg और कम का मतलब ओनली 40 mmHg। तो यहां जो डिफ्यूजन हो रहा है बेटा वो CO2 का 45 और ऑक्सीजन का 40 के बीच में हो रहा है, ठीक है। यहां पर ऑक्सीजन कितना है? 104, यहां कितना है? 40, यहां CO2 कितना है? 40, यहां कितना है? 45। तो हाई से लो डिफ्यूजन, और डिफ्यूजन होने के बाद अब जो ऑक्सीजन का आ जाएगा वो कितना हो जाएगा? 95, और CO2 का कितना रह जाएगा? कम हो जाएगा 40। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजनेटेड ब्लड है बेटा, तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड में ऑलरेडी ऑक्सीजन ज्यादा होगा। भाई यहां 104 था और डिफ्यूज होके कितना रह गया? 95, और यहां आते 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 टिश्यू में कितना रह जाएगा? ओनली, ठीक है, 40। अब दिखाता हूं अभी यहां तक ला करके, तो ये यहां से होकर के हार्ट में जाएगा, हार्ट से होकर के सिस्टमिक आर्टरी में आएगा, मींस सिस्टमिक आर्टरी में भी प्रेशर सेम ही रहेगा, सेम, ठीक है। पल्मोनरी वेन और सिस्टमिक आर्टरी में प्रेशर सेम रहेगा, यहां पर कोई चेंज नहीं आएगा। आपको ये समझना होगा ये वाली बात, ठीक है। चलो ठीक है, अब यही प्रेशर यहां आ गया, ऑक्सीजन कितना था? 95, 95 लिख देते हैं, CO2 कितना था? 40, 40 लिख देते हैं। पर टिश्यू में कितना होता है? टिश्यू में ऑलवेज ऑक्सीजन यूटिलाइज हो रही है, मींस ऑक्सीजन कम होगी 40, ऑक्सीजन कितनी होगी? ओनली 40, CO2 ज्यादा होगी 45, क्योंकि कंटिन्यू फॉर्मेशन हो रहा है। तो अब क्या होगा? अगेन डिफ्यूजन होगा, 95 से 40 की तरफ ऑक्सीजन जाएगी, 45 से 40 की तरफ CO2 जाएगी। तो आफ्टर डिफ्यूजन क्या बनेगा? Systemic vein. सिस्टमिक वेन में भी वही प्रेशर होगा जो पल्मोनरी आर्टरी, क्योंकि यही तो आगे जाकर के किसमें कन्वर्ट हो रही है? पल्मोनरी आर्टरी। और फाइनली आप क्या करने वाले हो? एयर को बाहर निकालने वाले हो। जब आप एयर को बाहर निकालोगे तो उस एयर में, उस एयर में ऑक्सीजन और CO2 का पार्शियल प्रेशर क्या होगा, ठीक है। जब एयर को बाहर निकालोगे तो ऑक्सीजन उसके अंदर होगी बेटा 116 mmHg। आपने ली कितनी थी? ली थी आपने 159, निकाल कितनी रहे हो? 116, यानी कितने परसेंट वाली ली थी आपने? आपने ली थी यहां पर 21%, पर निकाल कितना रहे हो आप? निकाल रहे हो यहां पर आप।
जो बाहर निकाल रहे हो वो कितने निकाल रहे हो, वो निकाल रहे हो 16%। यानी जब आप एयर बाहर निकालते हो तो उसमें ऑक्सीजन होती है 16%, बहुत है। यानी एक बार में आपने जो ऑक्सीजन यूटिलाइज की है वो ओनली 21 में से 16 बाहर निकाल रहे हो, तो यानी इसको 100 मान लोगे तो कितना परसेंट आप निकाल रहे हो, 75% निकाल रहे हो। भाई 20 रुपए में से 5 रुपए आपने खर्च कर लिए, 15 रुपए आप वापस कर रहे हो, तो कितना परसेंट यूज कर लिया भाई, 25% ही तो कर लिया, आप समझ गए होगे। और CO2 कितना है यहां पर, CO2, तो CO2 की अगर बात करेंगे तो यहां पर CO2 का लेवल बढ़ा हुआ होगा, ठीक है, बढ़ा हुआ होगा CO2 का लेवल, तो कितना बढ़ा हुआ होगा, यहां 32 M M H G C O two होगा। यानी जो एयर आप बाहर निकालते हो उसमें CO2 32 होता है और ऑक्सीजन 116 होता है। ऐसा नहीं है कि ऑक्सीजन नहीं होता, समझ रहे हो। तो इधर क्वेश्चन आया हुआ है माउथ टू माउथ रेस्पिरेशन, जैसे वेंटिलेटर नहीं है तो ऑक्सीजन को प्रेशरली अंदर डालने के लिए आपको अपनी एयर को अंदर डालना होता है, ठीक है, तो इसको माउथ टू माउथ रेस्पिरेशन बोलते हैं। तो कितना परसेंट ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट की जाती है, आप तुम बोलोगे 16%, क्योंकि जो एयर आप निकाल रहे हो उसमें 16% एटमॉस्फेयर की 60% ऑक्सीजन है, आप समझ गए होगे। एटमॉस्फेयर में 21% नॉर्मल होती है, पर जो आप निकाल रहे हो उसमें 16%, यानी सिंगल सर्कुलेशन में आपने टोटल का कितना परसेंट यूटिलाइज किया, 25%, समझ गए ना, 75% निकाल रहे हो। तो ये समझ में आया होगा, है कुछ भी नहीं, आपको लग रहा है कि हो क्या रहा है। देखो मैं सिंपल तरीके से कन्वर्ट कर देता हूं, ये एनसीईआरटी में टेबल दे रखी है, याद रहेगी। अगर क्वेश्चन कैसे आएगा, देखो क्वेश्चन ऐसे आएगा, या पहले समझा दूं ऐसा हुआ क्या। मानो ये स्कूल है, ये बच्चों को मैं एग्जांपल देता हूं तो बच्चों को समझने में बहुत अच्छी से आ जाता है, ठीक है। इस स्कूल का ये गेट है, इस स्कूल के अंदर ये क्लासरूम है और क्लासरूम के अंदर ये विंडो लगे हुए हैं, ये विंडो है। आप सारे बच्चे इन क्लासरूम के अंदर बैठे हो, क्लासरूम में बैठे हो, क्लासरूम में बैठे हो, सारे बच्चे क्लासरूम में क्या करेंगे, ऑक्सीजन को यूटिलाइज करेंगे और CO2 को रिलीज करेंगे। मींस इस क्लास के अंदर CO2 का लेवल तो ज्यादा होगा पर ऑक्सीजन का लेवल कम होगा। यस या नो? यस। आप घबराहट की वजह से कहोगे सर हम बाहर जाते हैं कॉरिडोर में, यहां थोड़ी सी ऑक्सीजन हमें ज्यादा मिलेगी, ऑक्सीजन ज्यादा होगी, CO2 कंपैरेटिव क्लास के यहां क्या होगी, कम होगी, आप ब्रीथिंग कर पाओगे, ठीक है। पर आप में से कुछ बच्चे ऐसे होंगे नहीं सर हम बिल्कुल बाहर जाते हैं। मैंने क्यों जा रहे हो बेटा? सर बाहर ऑक्सीजन यहां से भी ज्यादा होगी, सर बाहर ऑक्सीजन यहां से भी ज्यादा होगी और CO2 यहां से भी कम होगी। बिल्कुल सही, यानी जैसे जैसे आप बाहर जाते जाओगे ऑक्सीजन का लेवल बढ़ता जाएगा, अंदर आते जाओगे ऑक्सीजन का लेवल घटता जाएगा। CO2 का लेवल अंदर ज्यादा होगा पर जैसे जैसे बाहर जाते जाओगे CO2 का लेवल घटता जाएगा। आप समझ गए ना? तो यही तो हो रहा है हमारे अंदर भी। एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन 159, लंग्स में ऑक्सीजन 104, ऑक्सीजनेटेड ब्लड में ऑक्सीजन 95, तो टिश्यू में ऑक्सीजन 40।
CO2 ले लो, CO2 टिश्यू में CO2 45, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में CO2, ठीक है, अगेन 45, पर लंग्स में CO2 40, जो एयर बाहर निकाले हो CO2 32, और एटमॉस्फेयर में CO2 0.3। तो बस ये हो गया रिड्यूसिंग ऑर्डर, समझ में आ गया होगा। ये क्लास वाला एग्जांपल आपको मेमोराइज करेगा, ठीक है। अगर मैं आपसे, ठीक है, डिक्रीजिंग ऑर्डर पूछता हूं, ऑक्सीजन का ले लेते हैं, पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन, तो एटमॉस्फेयर से लेके चलते हैं। एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन कितना होता है? 159 mmHg। लंग्स में कितना होगा? 104। ऑक्सीजनेटेड ब्लड में कितना होगा? 95। तो टिश्यू में कितना होगा? 40 mmHg। एकदम क्लियर हो गया होगा, ठीक है। पर अगर मैं CO2 की बात करूं, CO2, partial pressure of CO2, CO2, अब समझना भाई CO2 ये हम कहां से ले रहे हैं? एटमॉस्फेयर से। तो पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 की बात करेंगे तो ये कहां से करेंगे? यहां से लेते हैं, टिश्यू से। यहां से उल्टा स्टार्ट करते हैं इसको। भाई टिश्यू में CO2 कितना होता है आप जानते हो 45, ठीक है। तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में कितना होता है CO2? अगेन 45, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। साइकिल बिल्कुल वैसे चल रही है, जा रहा है। लंग्स में CO2 आके कितना हो जाएगा? 40, ऑक्सीजन ये इतना होगा, ठीक है। और जो एयर बाहर निकालोगे उसमें CO2 कितना होगा? 32। पर एटमॉस्फेयर में CO2 कितना होता है? एटमॉस्फेयर में होता है 0.3 mmHg। बस यही क्वेश्चन सारे बनेंगे, बस ये लाइन याद रखनी है आपको, ठीक है। तो रिड्यूसिंग ऑर्डर हमने किसका लिख दिया? ऑक्सीजन का। रिड्यूसिंग ऑर्डर किसका लिख दिया? CO2 का। ऑक्सीजन का एटमॉस्फेयर से टिश्यू की साइड और CO2 का टिश्यू से एटमॉस्फेयर की साइड। एकदम कंसेप्चुअल, कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा अगर ये ट्रिक आपको याद है तो। ओके बेटा, आगे चलते हैं। ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस। तो ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस में हम ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट और CO2 का ट्रांसपोर्ट आपके ब्रेन में सेट करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं transport of oxygen. Number one, transport of oxygen. हो सकता है थोड़ा टाइम ज्यादा लग जाए, पर कंसेप्ट मैं आपका एकदम सेट करूंगा पूरे चैप्टर का, ठीक है। तो अब देखो, अगर हम ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन की बात करते हैं तो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट किस किस फॉर्म में होता है, कितना परसेंट होता है, ध्यान रखना है। अप्रोक्सीमेटली 97% के आसपास, ठीक है, 97% अप्रोक्सीमेटली इसके आसपास जो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट होता है बेटा, वो होता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन की फॉर्म में, ऑक्सी हीमोग्लोबिन, यानी एच बी ओ टू की फॉर्म में, यानी ऑक्सीजन मैक्सिमम हीमोग्लोबिन के साथ जुड़ करके जाती है। क्यों जाती है ये पता होना चाहिए, क्योंकि ऑक्सीजन की सॉल्युबिलिटी कंपेरेटिव सी ओ टू की सॉल्युबिलिटी बहुत कम होती है। एनसीईआरटी की लाइन, सी ओ टू की सॉल्युबिलिटी 25 टाइम ज्यादा होती है ऑक्सीजन से, 20 टू 25 टाइम लिख रखा है एनसीईआरटी ने। इसीलिए सी ओ टू की सॉल्युबिलिटी ज्यादा है, इसलिए वो प्लाज्मा के थ्रू 77% ट्रांसपोर्ट कर लेती है, बताने वाला हूं आगे। जबकि ऑक्सीजन की सॉल्युबिलिटी कम है, इसीलिए वो प्लाज्मा का रास्ता नहीं चुनती, वो आरबीसी के थ्रू ट्रांसपोर्ट करती है, थ्रू हीमोग्लोबिन। ठीक है, तो यहां प्लाज्मा के थ्रू कितनी होगी, अप्रोक्सीमेटली आप कह सकते हो 3% के आसपास, 2 से लेकर 3% थ्रू प्लाज्मा। ठीक है, डिसॉल्व इन प्लाज्मा। चलो एक बात तो समझ में आया कि ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट और सी-, ठीक है, किस किस फॉर्म में कितना हो रहा है। ठीक है, अब हम सी ओ टू ट्रांसपोर्ट के साथ ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट भी दिखा देंगे एक साथ। अब बात आती है ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट के अंदर एनसीईआरटी में दे रखा है बहुत important H B O two dissociation curve, very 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 important, बहुत इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो पहले समझ में आना चाहिए ये कर्व क्या है, किस किस के बीच में ड्रॉ किया है। ठीक है, तो यहां हमने बेटा पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन लिया और यहां पर परसेंटेज सैचुरेशन लिया। जैसे मानो ये हीमोग्लोबिन है, आप जानते हो हीमोग्लोबिन में कितनी चेन होती है? 4, 2 अल्फा 2 बीटा। कितने ऑक्सीजन मॉलिक्यूल बाइंड कर सकते हैं? 4। अगर मैं कहूं इस हीमोग्लोबिन से एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल ने बाइंड किया तो कितना परसेंट ये हीमोग्लोबिन सैचुरेट हो गया? भाई 4 में से एक किया तो 25% सैचुरेट हो गया। अब मैं आपसे कहूं बेटा एक और ऑक्सीजन मॉलिक्यूल बाइंड किया, अब कितना परसेंट सैचुरेट हो गया? 50% हो गया। अब मैं ऑक्सीजन का लेवल और बढ़ा रहा हूं, ऑक्सीजन का लेवल बढ़ा दिया और ऑक्सीजन बाइंड हुआ, अब कितना परसेंट सैचुरेशन हुआ? अब बोलोगे सर 75% हो गया। और ऑक्सीजन का लेवल बढ़ा दिया मैंने, ऑक्सीजन का और बाइंडिंग हुई, अब बेटा कितना सैचुरेशन हुआ? आप बोलोगे सर 100% सैचुरेट हो गया। और ऑक्सीजन का लेवल बढ़ा देता हूं, बेटा 100 हो गया, चलो ऑक्सीजन लेवल और बढ़ा देते हैं, क्या और सैचुरेशन होगा? ना। एक बार, एक बार 100% सैचुरेट हो जाने के बाद कितना भी परसेंटेज बढ़ा देना ऑक्सीजन का, आप समझ रहे हो, एंजाइम पर भी ये चीज एप्लीकेबल होती है। भाई बीकर में अगर एंजाइम पड़े हैं और सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन बढ़ाते जा रहे हो तो एंजाइम की जो एक्टिविटी है बढ़ती जाएगी, पर जब सारे के सारे एंजाइम सबस्ट्रेट के साथ सैचुरेट हो जाएंगे फिर कुछ नहीं हो सकता। यानी सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन का तभी तक इफेक्ट पड़ता है जब तक कि सैचुरेशन कंप्लीट ना हो जाए। यानी सैचुरेशन कंप्लीट हो जाने के बाद कोई इफेक्ट नहीं आएगा। मींस यहां यही तो दिखा रहे हैं, यहां हम पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन क्या करते जा रहे हैं, increase. Partial pressure of oxygen क्या करते जा रहे हैं बेटा, इंक्रीज। तो यहां पर क्या होता जा रहा है, परसेंटेज सैचुरेशन क्या होता जा रहा है यहां पर, इंक्रीज। तो यहां पर परसेंटेज ऑफ सैचुरेशन, समझना मेरी बात, क्या होता है, इंक्रीज परसेंटेज saturation of H B, H B O two क्या होता जा रहा है, इंक्रीज होता जा रहा है। यानी जैसे जैसे ऑक्सीजन बढ़ाओगे परसेंटेज सैचुरेशन भी बढ़ता जाएगा। आप समझ रहे हो, यही तुम दिखा रहे हैं। पर एक टाइम ऐसा आएगा कि आप कितना भी ऑक्सीजन बढ़ा दोगे परसेंटेज सैचुरेशन नहीं बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि हीमोग्लोबिन 100% सैचुरेट हो गया। तो ये ग्राफ क्या दिखाना चाह रहा है समझ गए होगे। ये ग्राफ दिखाना चाह रहा है बेटा कि जैसे जैसे ऑक्सीजन का लेवल बढ़ाओगे, partial pressure of oxygen in mmHg increase, तो percentage saturation of HbO2 also increase. But एक कंडीशन आएगी, उसके बाद कितना भी आप कुछ भी कर देना ये सैचुरेशन इंक्रीज नहीं होगा, 100% सैचुरेशन हो चुका। तो एक बात तो समझ में आ गई इस ग्राफ को क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अब यहां हमने क्या बोला, ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन कर्व। अब हम आपको बताना चाहेंगे कि ये कर्व बेटा कभी-कभी यहां की बजाय ऐसे भी हो सकता है, राइट शिफ्ट भी हो सकता है, ठीक है, ये राइट भी हो जा सकता है, कभी-कभी ये लेफ्ट साइड में भी जा सकता है, लेफ्ट और राइट। तो वही हम समझाने वाले हैं, लेफ्ट जाएगा तो क्या होगा, राइट जाएगा तो क्या होगा। इस शिफ्टिंग को ही हम बात एक्सप्लेन करने वाले हैं इस कर्व के थ्रू। एस शेप कर्व बनता है, इसलिए इसको सिग्मॉइड कर्व बोलते हैं। बोर साहब ने इसके डिसोसिएशन की बात की थी, वो हम समझाने वाले हैं, और ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन के बीच में ड्रॉ कर रहे हैं, वो हम समझा ही चुके हैं आपको। अब देखो समझ में आएगा आपको एक एक चीज बहुत अच्छी तरीके से। तो यहां तक तो समझ में आएगी आपको, ठीक है, लेफ्ट राइट वाला कंसेप्ट क्लियर ही है, ठीक है। अब देखो यहां हम समझाने वाले नॉर्मल केस में हमने कर्व को ड्रॉ कर दिया, ठीक है। अब हम इस कर्व को देखो, जब भी आपकी बॉडी के सामने कोई अनफेवरेबल कंडीशन हो, कैसी कंडीशन हो, अनफेवरेबल, तो ये कर्व कहां शिफ्ट होगा, ये कर्व शिफ्ट हो जाएगा यहां से राइट साइड। मानो आपकी बॉडी के सामने मोर फेवरेबल कंडीशन हो, मोर फेवरेबल, तो ये कर्व हो जाएगा लेफ्ट साइड, यहां से ये, ठीक है। तो अब मैं आपसे पूछ लूंगा बेटा, तो ये तो जो हम लिखा है हमने, यहां हम लिख रहे हैं बेटा ये आर फॉर राइट, इधर नहीं, ये तो राइट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये लेफ्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। बीच वाला नॉर्मल कंडीशन, इसी को हम रिप्रेजेंट करेंगे। देखो सबसे पहले हम बात करते हैं आर की, यानी राइट शिफ्ट, राइट शिफ्ट। बोहर साहब ने इसी को एक्सप्लेन किया था राइट शिफ्ट, पर हम साथ साथ में लेफ्ट शिफ्ट को भी रिप्रेजेंट करेंगे, लेफ्ट शिफ्ट, लेफ्ट शिफ्ट, बिल्कुल सिंपल तरीके से उसको एक्सप्लेन करके आपके ब्रेन में सेट करने की कोशिश करेंगे, राइट और लेफ्ट, ठीक है। अगर मैं राइट शिफ्ट की बात करता हूं, समझना, राइट शिफ्ट कब होता है, फेवरेबल या अनफेवरेबल, तो राइट शिफ्टिंग होती है ऑलवेज अनफेवरेबल।
फेवरेबल। और जब भी अनफेवरेबल कंडीशन होगी तो क्या HbO2 का एसोसिएशन होगा, dissociation? Always dissociation of HbO2। बस यही बात तो एक्सप्लेन की थी किसने? बोर साहब ने। So it is called Bohr's effect. अगर मान लो ये कर्व लेफ्ट शिफ्ट होता है तो लेफ्ट शिफ्ट कब होगा? जब फेवरेबल कंडीशन होगी। और फेवरेबल कंडीशन होगी तो उस समय HbO2 का एसोसिएशन होगा, dissociation? Association of HbO2। बस ये वाली बात किसने बोली थी? हेल्डेन साहब ने। हेल्डेन, हेल्डेन साहब ने। So it is called Haldane effect, it is called Haldane effect. बस यही समझाने वाला हूं मैं, ठीक है। ये नॉर्मल कर्व है, left and right shifting condition को बताती है, ठीक है, कि नॉर्मल कर्व है, ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन के बीच में ड्रॉ किया है हमने, ठीक है, वो कौन सी कंडीशन है जब इसको राइट शिफ्ट करती है, वो कौन सी कंडीशन है या फैक्टर है जो उसको लेफ्ट शिफ्ट करते हैं। राइट अनफेवरेबल कंडीशन में होता है और लेफ्ट फेवरेबल कंडीशन में होता है, ठीक है। अब एक चीज और बताएंगे आपको, तब हम इस फेवरेबल अनफेवरेबल पर जा रहे हैं। देखो ये सैचुरेशन हो रहा है भाई 0%, 20, 40, यहां पर मान लो 50% सैचुरेशन, कितना परसेंट? 50% सैचुरेशन। 50% सैचुरेशन जिस पार्शियल प्रेशर पर होता है बेटा, इस पार्शियल प्रेशर को हम यूज, टर्म यूज करते हैं P50 value. ये यहां से कलर चेंज कर देते हैं यहां पर। तो भाई partial pressure of oxygen at 50% haemoglobin saturated, इसको क्या बोलते हैं? P50 value. तो P50 value क्या है? It is a partial pressure of oxygen, oxygen का वो पार्शियल प्रेशर जिस पर 50% हीमोग्लोबिन क्या हो जाए, सैचुरेटेड। कितना होता है अप्रोक्सीमेट, दिख रहा है 25 से थोड़ा कम या 25 के आसपास, 26 वैसे होता है, ठीक है, हम 25 लिख देते हैं, 25 M M H G, approximately 25 M M H G. यानी इस पार्शियल प्रेशर पर, समझना, partial pressure of oxygen, partial pressure of oxygen, oxygen का वो पार्शियल प्रेशर जिस पर 50% हीमोग्लोबिन सैचुरेट हो जाए उसको हम क्या बोलते हैं? P50 value. तो मैं आपसे बोलूं नॉर्मल कंडीशन में P50 value कितनी होती है? 25 एम एम एच जी। एकदम समझ में आएगा आपको। अब हम तीन बातें बताएं बेटा, नॉर्मल कर्व था, किस किस के बीच में था, क्लियर है। ये कर्व राइट भी शिफ्ट हो सकता है, ये कर्व लेफ्ट भी शिफ्ट हो सकता है। राइट शिफ्ट होगा अनफेवरेबल कंडीशन, और अनफेवरेबल कंडीशन में कभी भी HbO2 मिल नहीं सकते, अलग होते हैं, ब्रेकअप होता है उनके बीच में, डिसोसिएशन होता है। और इसी बात को प्रूफ किया था बोर साहब ने, so it is called Bohr's effect, ये HbO2 dissociation curve, right shifting, clear है बिल्कुल।
तो एक बात क्लियर हो गई। जबकि मैं लेफ्ट की बात करता हूं, लेफ्ट जब मोर फेवरेबल कंडीशन होती है तब लेफ्ट शिफ्टिंग होती है, लेफ्ट शिफ्टिंग होती है मोर फेवरेबल कंडीशन है, मींस ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर ज्यादा है, मींस एसोसिएशन होगा, और एसोसिएशन होगा तो इस बात को किसने रिप्रेजेंट किया था? हाल्डेन साहब ने, so it is called Haldane effect. तो अब कंफ्यूजन नहीं होना है, what is Haldane, what is Bohr. अब जो भी बनाऊंगा all are Haldane, all are Bohr's effect. P fifty value समझ में आ गया, partial pressure of oxygen at 50% haemoglobin is saturated, एकदम क्लियर है। अगर मैं आपसे कहूं ये कर्व राइट शिफ्ट होता है तो पी फिफ्टी वैल्यू पर क्या इफेक्ट आएगा? भाई पी फिफ्टी वैल्यू बढ़ जाएगी। पहले यहां आ रही थी पी फिफ्टी वैल्यू, अब कहां आएगी? यहां आएगी, तो पी फिफ्टी वैल्यू बढ़ जाएगी। या मैं ऐसे भी बोलूं कि बेटा अगर किसी कर्व में पी फिफ्टी वैल्यू इंक्रीज हो रही है, ये राइट शिफ्ट हो रहा है लेफ्ट, बढ़ रही है तो राइट हो रहा है, कम हो रही है तो लेफ्ट हो रहा है, बढ़ रही है तो एच बी ओ टू का डिसोसिएशन हो रहा है, घट रही है तो एच बी ओ टू का एसोसिएशन हो रहा है। पी फिफ्टी वैल्यू बढ़ रही है बोहर इफेक्ट, पी फिफ्टी वैल्यू घट रही है हाल्डेन इफेक्ट। अब तो क्विकली कुछ भी लगा सकते हो आप, कहीं कुछ भी। यहां क्या हो रहा है बेटा, यहां पर पी फिफ्टी वैल्यू रिड्यूस हो रही है। पी फिफ्टी वैल्यू रिड्यूस होना आपके लिए बेटर है कंपेरेटिव इंक्रीज होने के, यानी कम ऑक्सीजन पर ही आपका हीमोग्लोबिन सैचुरेट हो रहा है, यानी फेवरेबल कंडीशन है। ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए सैचुरेशन के लिए, अनफेवरेबल कंडीशन है, एकदम क्लियर कट होगा। अब हम बात करते हैं फैक्टर, इसके अलावा क्या क्या होते हैं। अब देखो, देखो अगर मैं आपसे कहूं बेटा कि आपकी बॉडी में पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन कम कर दिया जाए, आपके लिए फेवरेबल या अनफेवरेबल? अनफेवरेबल कर्व कहां शिफ्ट हो जाएगा? राइट। अगर मैं आपसे बोलूं कि पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 बढ़ा दिया जाए, फेवरेबल अनफेवरेबल? अनफेवरेबल। और पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 बढ़ता है तो ऑलरेडी क्या होता है बेटा, एच आयन ऑटोमेटिकली बढ़ जाते हैं, और एच आयन बढ़ जाएंगे तो ऑटोमेटिकली पीएच घट जाएगी। सब कुछ CO2 पर डिपेंड करता है, ये बढ़ेगा तो एच आयन बढ़ेंगे, एच आयन बढ़ेंगे तो पीएच घटेगी, और पीएच घटेगी मीडियम एसिडिक, फेवरेबल अनफेवरेबल, सारी अनफेवरेबल कंडीशन, दोनों के बीच में ब्रेकअप, एच बी ओ टू टूट जाएगा। अच्छा, इसके अलावा और क्या फैक्टर है? अब मैं आपसे कहूं बेटा ये condition partial pressure of oxygen कम कहां होता है? टिश्यू में, ठीक है। अच्छा पहले वो भी पहले इसकी बात करें पी फिफ्टी वैल्यू। अगर मैं आपसे कहूं बेटा पी फिफ्टी वैल्यू को इंक्रीज कर देते हैं तो राइट शिफ्ट या लेफ्ट शिफ्ट? Right shift. मैं आपसे बोलूं बेटा टेम्परेचर, टेम्परेचर इंक्रीज कर देते हैं, इंक्रीज का मतलब बहुत ज्यादा इंक्रीज नहीं, अप्रोक्सीमेटली फोर्टी, 43 के आसपास, 43 डिग्री सेल्सियस के आसपास टेम्परेचर कर दोगे, क्योंकि इससे ज्यादा करोगे तो प्रोटीन ही टूट जाएगी। इंक्रीज कर देते हो, ठीक है, नॉर्मल से इतना इंक्रीज कर दोगे तो आपका रेट ऑफ ब्रीथिंग बढ़ जाएगा, आपके लिए अनफेवरेबल कंडीशन हो गई, ठीक है। टिश्यू के पास, नियर द टिश्यू, टिश्यू के पास ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कम होता है तो वहां पर क्या कंडीशन होगी, राइट शिफ्ट होगा, पर लंग्स के पास लेफ्ट शिफ्ट होगा क्योंकि वहां पर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर ज्यादा होता है। यानी ये वो सारे फैक्टर हैं जो इस कर्व को राइट शिफ्ट करते हैं, अनफेवरेबल कंडीशन को रिप्रेजेंट करते हैं, H B O two dissociation के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, बोर इफेक्ट इसी को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, अगर मैं यहां इसका अपोजिट कर दोगे, बस सिंपल, अपोजिट क्या मतलब भाई, यहां क्या कर रहे हो, ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर बढ़ा रहे हो, बहुत बढ़िया बात है। ठीक है, और एनसीईआरटी की लाइन है कि partial pressure of oxygen primarily effect डालता है एचबीओ2 एसोसिएशन के ऊपर, एनसीईआरटी की लाइन है। ठीक है, क्योंकि ऑक्सीजन का होना बहुत जरूरी है, तभी एचबीओ2 का एसोसिएशन होगा। मेन रोल ऑक्सीजन प्ले करता है, करते सारे हैं पर मेन ऑक्सीजन प्ले करता है। ठीक है, प्राइमरी फैक्टर कर सकते हो, प्राइमरी फैक्टर। इसके अलावा अगर मैं कहूं बेटा पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 कम कर देते हैं, अच्छी बात है, और पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 कम होगा तो ऑटोमेटिकली आप जानते हो एच आयन भी कम हो जाएंगे, एच आयन कम हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा बेटा, एच आयन कम हो जाएंगे तो पीएच बढ़ जाएगी, एल्कलाइन कंडीशन आ जाएगी, सारी फेवरेबल कंडीशंस हैं। जैसे P50 वैल्यू, यहां P50 वैल्यू आपने क्या की थी, इंक्रीज, और अगर मैं आपसे कहूं कि P50 वैल्यू को मैं डिक्रीज कर दूं, फेवरेबल अनफेवरेबल, मोर फेवरेबल, कम पर ही काम हो जाएगा। टेम्परेचर बढ़ाया था, अगर मैं टेम्परेचर को घटा दूं, डिक्रीज टेम्परेचर कितना घटा दूं, अप्रोक्सीमेटली 20 के आसपास कर दूं, तो ये बेस्ट कंडीशन है आपकी बॉडी के लिए, मजा आ जाएगा आपको, आपका लेफ्ट शिफ्ट हो जाएगा। हाँ, ये कंडीशन देखने को कहां मिलती है, नियर द लंग्स, लंग्स के पास ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर ज्यादा होता है, वहां पर सारी ये कंडीशंस होंगी जो मैंने आपको लिखाई हैं। तो अब कोई भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है, आपके हर टाइप के क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, एकदम कंसेप्चुअल आपके ब्रेन में सेट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब ट्रांसपोर्ट ऑफ CO2 की बात करते हैं। CO2 का ट्रांसपोर्ट किस किस फॉर्म में किस कितना कितना परसेंट होता है, एकदम कंसेप्चुअल ब्रेन में सेट करना इसको। देखो दो क्वेश्चन बनते हैं इसके ऊपर। पहला क्वेश्चन क्या बनेगा, 1 2 3। अगर हम CO2 ट्रांसपोर्ट की बात करते हैं तो अप्रोक्सीमेटली याद रखना 23% CO2 का ट्रांसपोर्ट हीमोग्लोबिन के थ्रू होता है, 70% CO2 का ट्रांसपोर्ट प्लाज्मा के थ्रू होता है, पर सोडियम बाइकार्बोनेट की फॉर्म में, ठीक है। और अप्रोक्सीमेटली बचा कितना, 7%, ये डायरेक्टली प्लाज्मा के थ्रू हो जाता है। यानी अगर मैं 23% की बात करता हूं तो किस फॉर्म में होगा, आप बोलोगे ये हीमोग्लोबिन के साथ मिलके होगा, यानी कार्बामाइनो हीमोग्लोबिन की फॉर्म में कार्बा अमाइनो हीमोग्लोबिन की फॉर्म में कितना परसेंट हो रहा है बेटा? 23%। यानी इसको कैसे लिखते हैं? एच बी सी ओ टू, यानी जब हीमोग्लोबिन और सी ओ टू की बाइंडिंग होती है उस फॉर्म में 23%, ठीक है। 70% किस फॉर्म में? बाइकार्बोनेट आयन, बाइकार्बोनेट आयंस की फॉर्म में। अगर हम बाइकार्बोनेट आयन की फॉर्म में बात करते हैं तो भाई क्या होगा यहां पर? एच सी ओ थ्री, यानी सी ओ टू बाइकार्बोनेट आयन में कन्वर्ट हो जाती है, पर ये बाइकार्बोनेट आयन आरबीसी के अंदर बनते हैं पर ट्रांसपोर्ट प्लाज्मा के थ्रू होते हैं। तो जब ये प्लाज्मा में एंटर करेंगे, enter in plasma, enter in plasma, enter in plasma, जब प्लाज्मा में एंटर करेंगे तो ये सोडियम के साथ मिलेंगे, सोडियम के साथ मिलकर के क्या बना लेंगे? सोडियम बाइकार्बोनेट। यानी प्लाज्मा के थ्रू जो ट्रांसपोर्ट हो रहा है वो सोडियम बाइकार्बोनेट की फॉर्म में हो रहा है, ठीक है। यानी 70% सी ओ टू भी प्लाज्मा के थ्रू ही ट्रांसपोर्ट हो रही है in the form of bicarbonate या सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। अब रिमेनिंग 7% डिसॉल्व इन प्लाज्मा, ये डायरेक्टली प्लाज्मा में डिसॉल्व फॉर्म में चली गई। यानी यार आपसे पूछा जाए कि कितना परसेंट किस फॉर्म में, 23% कार्बामाइनो हीमोग्लोबिन, 70% बाइकार्बोनेट, 7% डायरेक्टली डिसॉल्व हो रही है उसी फॉर्म में। तो अगर एक तो फॉर्म आ गई, एक क्वेश्चन ऐसा आएगा, क्वेश्चन आएगा कि बताओ आरबीसी के थ्रू कितना ट्रांसपोर्ट हो रहा है, ठीक है। आप बोलोगे 23% थ्रू आरबीसी, आरबीसी हीमोग्लोबिन की फॉर्म में। अगर मैं आपसे पूछूं प्लाज्मा के थ्रू कितना, आप बोलोगे 77, भाई 70 प्लस 7, 77% थ्रू प्लाज्मा। आप इस तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं, प्लाज्मा के थ्रू टोटल कितना परसेंट ट्रांसपोर्ट होता है और ठीक है आरबीसी के थ्रू टोटल कितना ट्रांसपोर्ट होता है। तो यहां तक एकदम कोई डाउट नहीं होना चाहिए बेटा, एकदम क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। तो अब इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं कैसा, ऐसे कैसे होता है। तो सीधी सीधी सी बात है, आप ट्रांसपोर्टर हो, आपको ट्रांसपोर्ट करना है, तो ट्रांसपोर्ट करने के लिए पहले क्या करोगे, लोडिंग करोगे ना, फिर ट्रांसपोर्ट करोगे। लोडिंग कहां से करोगे, जहां पर उसका प्रोडक्शन होता है। तो CO2 की बात चल रही है, तो CO2 का प्रोडक्शन होता कहां में, टिश्यू में होता है भाई, टिश्यू में प्रोडक्शन होता है, तो लोडिंग कहां करोगे, नियर द टिश्यू। तो अब चलो चलते हैं बेटा, loading of CO2 near the tissue, तो करते हैं नियर द टिश्यू लोडिंग, ठीक है, नियर द टिश्यू लोडिंग करते हैं। चलो उसको कुछ और चीजें लिखेंगे इसके अंदर। तो लोडिंग कहां होगी, नियर द टिश्यू। तो पहले हम टिश्यू की बात कर लेते हैं। चलो टिश्यू, भाई ये है टिश्यू, कलर ये लेते हैं, ये है टिश्यू, ये टिश्यू, ठीक है, हम्म। ये टिश्यू है बेटा। तो टिश्यू के अंदर क्या चल रहा है? टिश्यू के अंदर आपको पता है C six H twelve O six का ब्रेक डाउन चल रहा है। तो किसका फॉर्मेशन होगा? सी ओ टू का। यानी सी ओ टू का लेवल कहां पर ज्यादा होगा? टिश्यू में। ऑक्सीजन बेचारी कंटिन्यू क्या होगी यहां पर? यूटिलाइज, इसलिए ऑक्सीजन का प्रेशर यहां क्या होगा? कम। तो अब ये वो जगह है जहां सी ओ टू का प्रोडक्शन हो रहा है। अब चलो ठीक है, आरबीसी को लेकर के आते हैं भाई, ट्रांसपोर्ट कराना है तो ठीक है, चलो लेके आते हैं आरबीसी को, ठीक है, ठीक है, ये आ गई आरबीसी, ठीक है, इसको यहां लेके आते हैं, ठीक है, हम्म, आ जाएगा सारा, ठीक है। अब देखो ये आ गई हमारी आरबीसी, ठीक है, लिख भी देते हैं यहां पर से कंफ्यूजन भी ना रहे आपको, ये है क्या, this is R R B C. चलो भाई आरबीसी आ गई। अब क्या कराते हैं? ट्रांसपोर्ट। तो समझना मेरी बात, आरबीसी कहां से आई है? लंग से आई है। क्या लेके आई है? हीमोग्लोबिन के साथ ऑक्सीजन लेके आई है बाइंडिंग करके। यानी आरबीसी में क्या होगा, ये ध्यान रखना, एक आरबीसी में कोई एक हीमोग्लोबिन नहीं होता, एक आरबीसी में 280 मिलियन मिलियन हीमोग्लोबिन के मॉलिक्यूल होते हैं, ठीक है। तो आप समझना एक में ही काम कर चल रहा है सारा, यानी एच बी ओ टू ये था, ठीक है, ये आया था, और यहां सी ओ टू की क्या होगी? लोडिंग। ये सी ओ टू कितना परसेंट सी ओ टू की बात कर रहे हैं हम? 23% सी ओ टू की बात कर रहे हैं। ये सी ओ टू एंटर कहां करेगा? आरबीसी में। आरबीसी में सी ओ टू एंटर करेगा क्योंकि ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कंपैरेटिव सी ओ टू कम है, तो ये सी ओ टू क्या करा देगा? इन दोनों के बीच में ब्रेकअप करा देगा। भाई ब्रेकअप, ब्रेकअप के लिए रिस्पॉन्सिबल सी ओ टू है। जब ब्रेकअप होगा तो ऑक्सीजन बेचारी अलग हो जाएगी बाहर, और कौन बन जाएगा? अब बन जाएगा यहां पर H B C O two, यानी किसका फॉर्मेशन हो गया यहां पर? यहां फॉर्मेशन हो गया बेटा कार्बा अमाइनो हीमो। अच्छा थोड़ा नीचे लिखते हैं, कुछ और भी चीजें ऐड करेंगे ऊपर, ऑक्सीजन को भी थोड़ा नीचे करते हैं, ट्रिक्स यहां लिखने वाले हैं कुछ। ये ऑक्सीजन बाहर गई और किसका फॉर्मेशन हो गया यहां पर? फॉर्मेशन हो गया कार्बा अमाइनो हीमोग्लोबिन। एकदम क्लियर, कोई डाउट नहीं होना चाहिए बेटा। क्या इसमें किसी एंजाइम का इन्वॉल्वमेंट है? No, without enzyme, without enzyme, without enzyme, किसी भी एंजाइम का इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा यहां पर, विदाउट एंजाइम मैकेनिज्म चल रही है। आप समझ पा रहे हो ना मेरी बात? एकदम क्लियर कट ब्रेन में सेट कर लेना इसको, ठीक है। अब फाइनली हम बात करते हैं 70% रिमेनिंग, 70%, ये 70% CO2 का एंटर करेगी, ये एंटर कर गई आरबीसी में। आरबीसी में भाई कौन होता है? H2O, इससे मिलेगी और ये फॉर्मेशन किसका करेगी? H2CO3, carbonic acid का फॉर्मेशन हो गया। और तुरंत ही ये H2CO3 का ब्रेकडाउन होगा और बनेगा क्या? H आयन का फॉर्मेशन होगा प्लस HCO3 आयन का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। यानी इस पूरी मैकेनिज्म को करने के लिए एक एंजाइम होगा, उस एंजाइम का नाम होगा कौन बेटा? उस एंजाइम का नाम होगा कार्बोनिक एनहाइड्रेज। कार्बोनिक एनहाइड्रेज ये एक एंजाइम है। यहां पर भी यही काम भी यही करेगा, कार्बोनिक एनहाइड्रेज ये एंजाइम, यानी ये एंजाइमेटिकल प्रोसेस है। यानी इस CO2 को कन्वर्ट कर दिया बाइकार्बोनेट आयन के अंदर, ठीक है। कैसे कन्वर्ट कर दिया आपके सामने है, पर ये बाइकार्बोनेट आयन अंदर नहीं रहते, क्योंकि इन बाइकार्बोनेट आयन के लिए ध्यान रखना है ये आरबीसी की मेम्ब्रेन परमिएबल होती है, ठीक है। इसके अलावा और किसके लिए होती है समझाता हूं अभी मैं। तुरंत ही ये बाइकार्बोनेट आयन यहां से खिसक के बाहर बनते जाएंगे, बाहर निकलते जाएंगे, बनते जाएंगे, बाहर निकलते जाएंगे, क्योंकि HCO3 आयन, क्योंकि हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन बाइकार्बोनेट आयन का डिफ्यूजन होगा, क्योंकि अंदर कंसंट्रेशन ज्यादा बाहर कम, और मेम्ब्रेन इसके लिए परमिएबल है, ठीक है। तो नेगेटिव आयन जब बाहर जाएंगे तो बाहर किससे मिलेंगे? ये सोडियम के साथ मिलेंगे, क्योंकि प्लाज्मा में सोडियम आयन होते हैं, और क्या बना लेंगे? NaHCO3, सोडियम बाइकार्बोनेट। कहां पर बन रहा है? इन प्लाज्मा, इन प्लाज्मा। बस इसके थ्रू क्या हो गया, इनका ट्रांसपोर्ट स्टार्ट हो गया, चले गए भाई 70%, 70% CO2 किसकी फॉर्म में चलेगी? सोडियम बाइकार्बोनेट की फॉर्म में चली गई, जाने दो, ठीक है। पर नेगेटिव आयन जब बाहर जाएंगे तो मेम्ब्रेन के पोटेंशियल की न्यूट्रलिटी बिगड़ जाएगी बेटा, जो न्यूट्रल थी बिगड़ जाएगी, नेगेटिव आयन बाहर निकल रहे हैं। तो इसको मेंटेन करने के लिए, मेंटेन करने के लिए बाहर से कुछ आयन अंदर भी आएंगे। जो बाहर से आयन अंदर आएंगे वो कौन से आयन होंगे? उनको बोलेंगे क्लोराइड आयन। क्या बोलने वाले हैं? क्लोराइड आयन। और इसी को बोलते हैं क्लोराइड शिफ्ट। क्या बोलते हैं बेटा इसको? क्लोराइड शिफ्ट, ठीक है। या इसको हम एक नाम और देते हैं, हैमबर्गर फिनोमिनन भी बोल सकते हो, हैमबर्गर फिनोमिनन, क्योंकि हैमबर्गर साइंटिस्ट ने इस वाली बात को बताया था कि जब भी बाइकार्बोनेट आयन बाहर जाते हैं तो मेम्ब्रेन की पोटेंशियल को, न्यूट्रलिटी को, चार्ज को मेंटेन करने के लिए क्लोराइड आयन की शिफ्टिंग होती है। इसी को क्लोराइड शिफ्ट या हैमबर्गर फिनोमिनन बोलते हैं। मेन पर्पस क्या है? For maintain, for maintain potential of या न्यूट्रलिटी ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन। समझ में आ गया होगा क्या पर्पस है, क्या है क्या नहीं। अब पर जब ये मैकेनिज्म चल रही थी, इस दौरान अंदर क्या चल रहा था? एच आयन की कंसंट्रेशन बढ़ती जा रही थी, बढ़ती जा रही थी। और ऐसा होगा अगर आरबीसी में एच आयन कंसंट्रेशन बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी तो, तो बहुत अनर्थ हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अंदर एसिडिक मीडियम हो जाएगा, आरबीसी खत्म। और आरबीसी किसका घर थी? हीमोग्लोबिन का। क्या हीमोग्लोबिन चाहेगा कि उसका घर खत्म हो जाए? नहीं चाहेगा बेटा। इसीलिए यहां पर हीमोग्लोबिन इस एच आयन से बाइंड करेगा और इसके इफेक्ट को खत्म कर देगा। पर इसको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। क्या सेक्रीफाइस करना पड़ेगा? देखो अब क्या होगा बेटा, यहां पर अंदर क्या था? अंदर था एच बी ओ टू। भाई मिलियंस मॉलिक्यूल थे एच बी ओ टू के, तो बहुत सारे कुछ ऐसे चले गए। अब देखो क्या होगा, इस एच बी ओ टू की अगर मैं बात करता हूं तो ये एच आयन, समझना मेरी बात, ये एच बी ओ टू क्या करेंगे, इस एच आयन को पकड़ेंगे और एच एच बी का फॉर्मेशन कर देंगे। इसका फॉर्मेशन करेंगे एच एच बी का। पर सेक्रीफाइस क्या करना होगा? ऑक्सीजन को रिलीज करना होगा। यानी इस एच आयन की प्रेजेंस में क्या हो जाएगा, एच आयन की प्रेजेंस में ऑक्सीजन रिलीज हो जाएगी और एच आयन हीमोग्लोबिन से जुड़ जाएंगे। आप समझ गए ना मेरी बात? यानी यहां पर हीमोग्लोबिन को सेक्रीफाइस करना पड़ा, क्योंकि कभी भी हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को छोड़ना नहीं चाहता, वो ऑलवेज ऑक्सीजन के साथ ही रहना चाहता है, पर सी ओ टू उसका दुश्मन है। कुछ परसेंट डायरेक्टली सी ओ टू ने ब्रेक करा दिया ऑक्सीजन को, और कुछ सी ओ टू ने एच आयन को छोड़ के गई और एच आयन के थ्रू क्या करा दिया, ऑक्सीजन का ब्रेकअप कराया। यानी इस पार्ट में एच बी ओ टू का ब्रेकअप हो रहा है, और यहां कराने वाला कौन है, सी ओ टू या सी ओ टू के मीडिएटर लाइक एच आयन। समझ में आ गया होगा। यानी यहां पर एच बी ओ टू ने क्या काम किया, इस एच आयन को बाइंड करके इसकी अंदर की पीएच को मेंटेन कर ली। यानी यहां पर जो हीमोग्लोबिन है, मतलब हीमोग्लोबिन की बात आ रही है, haemoglobin act as, act as buffer, act as buffer. Question आता है बेटा कि कहां पर हीमोग्लोबिन बफर का काम कर रहा है, नियर the tissue, tissue के पास हीमोग्लोबिन बफर का काम कर रहा है। बफर का मतलब वो एच आयन की वजह से होने वाले इफेक्ट को सप्रेस कर रहा है, पीएच को मेंटेन कर रहा है। तो हीमोग्लोबिन एक्ट एज बफर, एकदम क्लियर कट, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। और ये हीमोग्लोबिनिक एसिड का फॉर्मेशन हो चुका है, हीमोग्लोबिन एसिड की फॉर्म में, हीमोग्लोबिन हीमोग्लोबिनिक एसिड, हीमोग्लोबिनिक एसिड का फॉर्मेशन हो चुका है। तो यहां तक कोई डाउट नहीं आना चाहिए, एक एक कंसेप्ट आपके ब्रेन में सेट हो जाना चाहिए, ठीक है, हो गया होगा, ठीक है। तो ध्यान रखना है, सुपर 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 कंसेप्ट मैं आपको दे रहा हूं इस सीरीज के अंदर, बस ब्रेन में सेट करते जाओ, सुपर परफॉर्मेंस तो आप, ठीक है। तो सीधी सी बात है, यहां तक क्लियर हो गया, हमारी लोडिंग हो चुकी है। हाँ, अब क्या बचा, 7% तो रह गई ना। अब रिमेनिंग 7% बेटा CO2, रिमेनिंग 7% CO2 प्लाज्मा के थ्रू डिफ्यूज हो जाएगी, एकदम कंप्लीट, हर चीज इसमें इंक्लूड है जिस पर क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी है। आगे बढ़ते हैं भाई, लोडिंग हो गई और ट्रांसपोर्ट भी हो गया। अब बात करते हैं नियर द एल्वियोलाई, एल्वियोलाई के पास क्या होने वाला है। अब देखो एल्वियोलाई के पास, this is a alveoli, alveoli की बात कर रहे हैं, यहां पर पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन क्या होगा, हाई होगा, 104 एम एम एच जी, इतना high partial pressure of oxygen है, यानी यहां ऑक्सीजन की ही चलेगी। अब ऑक्सीजन चुन चुन के बदला लेगी, ठीक है, किससे, CO2 से। अब देखो क्या होगा, रिवेंज, बदला, कौन, ऑक्सीजन, कैसे, अब आपके सामने है, देखो ऐसे, ये आरबीसी हो जाएगा इतने में, ओके, ये आरबीसी, ठीक है, अब ठीक है आरबीसी। अब देखो, अब इस आरबीसी की अगर हम बात करते हैं भाई, आरबीसी में क्या था, आरबीसी में था, मैं देखो वो जो रिएक्शन मैंने पहले की थी वही रिएक्शन लिख रहा हूं, एच बी ओ टू, फिर इधर क्या लिखा था मैंने, एच बी सी ओ टू, कोई चेंज है, कोई चेंज नहीं है। फिर मैंने लिखा था यहां पर C O two plus H two O, इधर लिखा था मैंने एच टू सी ओ थ्री, फिर इधर हमने लिखा था एच टू सी ओ थ्री, जो ब्रेक हुआ था किसमें, H ion plus H C O three ion, same वही लिख रहा हूं जो पहले लिखा था मैंने। फिर यहां लिखा था मैंने एच बी ओ टू और बना था एच एच बी का फॉर्मेशन। सारी बातें वही हैं जो पहले लिखी थी, यानी सब कुछ वैसा ही है, ठीक है, जो पहले था, पर रिवर्स में है। इस बार क्या होगा, रिवर्स मैकेनिज्म होगी। पहले CO2 एंटर करता था, अब ऑक्सीजन एंटर करेगी। बदला, रिवेंज कैसे होगा देखो, एक एक समझना, एकदम अच्छे समझना होगा आपको। पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन ज्यादा है, ऑक्सीजन आएगी, बदला पूरा लेना है उसको, ये आई, ठीक है, ये ऑक्सीजन आई, और ऑक्सीजन के आते ही अब समझना होने वाला क्या है, रिवर्स में गाड़ी चलेगी, गाड़ी टोटली रिवर्स में चलने वाली है बेटा, ठीक है। तो रिवर्स में चला रहे हैं गाड़ी को, ये एरो अप ऐसे होंगे, ये एरो अप ऐसे होंगे, ये एरो अप ऐसे होंगे, जो पहले वैसे थे अब एरो चेंज हो गए, गाड़ी रिवर्स हो गई। गाड़ी क्या हो गई? रिवर्स। ऑक्सीजन की एंट्री हुई, ये ऑक्सीजन की एंट्री हुई, ऑक्सीजन अंदर एंटर करके अब घुमा के लाद देगी CO2 को, यानी डिसोसिएशन ऑफ CO2 हो रहा है, CO2 बाहर, समझ रहे हो। और किसका फॉर्मेशन हो गया? HbO2। मींस अब लोडिंग ऑफ ऑक्सीजन हो रही है, यानी ऑक्सी हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन हो रहा है और डिसोसिएशन ऑफ HbCO2 हो रहा है, CO2 बाहर, ये तो हम चाहते थे विदाउट एंजाइम। अब रिमेनिंग ऑक्सीजन देखो, ये ऑक्सीजन आई, बदला पूरा नहीं हुआ अभी, यहां से भी तो ऑक्सीजन बाहर गई थी, ये ऑक्सीजन अंदर एंटर करेगी, ऑक्सीजन अंदर आएगी बेटा और घुमा के इस एच आयन को एक किक देगी, एच आयन बाहर, एच आयन बाहर, समझना मेरी बात, एच आयन बाहर आएंगे, इसको ऐसे दिखा सकते हो, ऑक्सीजन आएगी और हीमोग्लोबिन से बाइंड करेगी, एच आयन बाहर, ये गए एच आयन। और क्या किसका फॉर्मेशन हो जाएगा? HbO2 का फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी HbO2 बनेगा तभी एच आयन बाहर निकलेंगे। मींस आपको ध्यान रखना है HbO2 act as strong acid. ये HbO2 कौन है? ठीक है, ये act as, act as strong acid. Strong acid कौन होता है? जो एच आयन रिलीज करता है वही तो स्ट्रॉन्ग एसिड है, यानी HbO2 strong acid की तरह बिहेव करेगा जो एच आयन रिलीज करेगा। एकदम कंसेप्चुअल लेके चलना, समझ में आया होगा, ठीक है। एच आयन रिलीज हो गए, एच आयन कहां गए? आरबीसी में। जब एच आयन आरबीसी में आएंगे तो अगेन आरबीसी की पीएच चेंज होगी, हीमोग्लोबिन परेशान, हीमोग्लोबिन कहेगा यार इस बार फिर से आरबीसी की पीएच चेंज हो रही है, अब कौन बचाएगा इस आरबीसी को? तब ऑक्सीजन बोलेगी इस बार सेक्रीफाइस कोई और करेगा। वो कोई और कौन है? वो कोई और था sodium NaHCO3 ion. क्योंकि यहां ध्यान रखना है आपको भाई, यहां आसपास का मीडियम अलग है, टिश्यू के पास का मीडियम अलग था, तो इस आस के पास के मीडियम में जहां ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर ज्यादा है, इनका ब्रेकडाउन होना स्टार्ट हो जाएगा। सोडियम आयन अलग हो जाएंगे बेटा और बाइकार्बोनेट आयन अलग हो जाएंगे, HCO3। और जब बाइकार्बोनेट आयन कंसंट्रेशन बाहर ज्यादा होगा तो ऑटोमेटिकली ये बाइकार्बोनेट आयन डिफ्यूज होके कहां आएंगे? अंदर। ऑटोमेटिकली डिफ्यूजन स्टार्ट, ये डिफ्यूजन स्टार्ट हो गया इनका यहां से अंदर। जब बाइकार्बोनेट आयन अंदर आएंगे तो अंदर इस एच आयन से बाइंड करेंगे बेटा और इस आरबीसी की पीएच को चेंज होने से रोकेंगे। मींस यहां पर bicarbonate ion act as, act as buffer. पहले हीमोग्लोबिन बफर का काम कर रहा था, इस बार bicarbonate ion act as buffer, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। पर बाइकार्बोनेट आयन अंदर आएंगे तो क्लोराइड आयन को कहां जाना पड़ेगा? बाहर, उनका काम खत्म। अब क्लोराइड आयन कहां जाएंगे? बाहर, ये क्लोराइड आयन बाहर, इसको क्या बोलेंगे? Reverse chloride shift.
रिवर्स क्लोराइड शिफ्ट। पर इसको हैमबर्गर फिनोमिनन नहीं बोलेंगे, दिमाग में बिठा लेना, इसको हैमबर्गर फिनोमिनन नहीं बोलेंगे, ठीक है। रिवर्स, क्योंकि भाई मा-, काम बन गया, नेगेटिव आया नेगेटिव बाहर गया, काम खत्म, ठीक है। तो एक बार समझ में आया तो तुरंत क्या होगा, कार्बोनिक एनहाइड्रेज इसको क्या बना देगा, H two C O three, और तुरंत कार्बोनिक एनहाइड्रेज रिवर्स में इससे क्या कर देगा, H two O C O two, और ये सी ओ टू बाहर, सी ओ टू बाहर, 70% सी ओ टू भी बाहर चली गई, ठीक है, 23% सी ओ टू भी बाहर चली गई, और रिमेनिंग बची हुई सी ओ टू भी डिफ्यूज होकर के यहां से क्या चली जाएगी बाहर, 7% भी बाहर। तो ये हो गया बेटा ट्रांसपोर्ट ऑफ सी ओ टू, आप समझ में आ गया। पर यहां पर स्ट्रॉन्ग एसिड का काम ये कर रहा है, बफर का काम वो कर रहा है, रिवर्स क्लोराइड शिफ्ट हो रहा है, पर हैमबर्गर फिनोमिनन नहीं बोलेंगे। मैंने कुछ भी नहीं किया, टोटल रिवर्स मैकेनिज्म करती है। पहले सी ओ टू अंदर जा रही थी, अब सी ओ टू बाहर जा रही है, ऑक्सीजन बाहर आ रही थी, अब अंदर आ रही है, ऑक्सीजन अंदर जा रही है, एच एन, बिल्कुल रिवर्स, टोटल मैकेनिज्म रिवर्स है, कहीं पर भी फॉरवर्ड नहीं है, सेम वही रिएक्शन है, हमने ओनली इसको रिवर्स कर दिया है। इसी को बोलते हैं अनलोडिंग ऑफ सी ओ टू, जो कहां होती है, नियर द एल्वियोलाई। अगर आपसे पूछा जाए, ब-, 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 वापस जाते हैं पीछे, पूछा जाए कि बताओ प्लाज्मा में क्लोराइन की कंसंट्रेशन कम कहां होती है, नियर द टिश्यू। सारे क्लोराइन कहां जाएंगे बेटा, आरबीसी के अंदर। तो यहां पर पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन क्या होगा, कम। तो यहां पर क्या होगा, एच बी ओ टू का क्या होगा, डिसोसिएशन। तो कौन सा इफेक्ट लगेगा यहां पर, डिसोसिएशन होगा तो बोर्स इफेक्ट लगेगा। सब चीजें एप्लीकेबल हैं, एकदम क्लियर दिमाग में रखते हैं ना। क्लोराइड आयन की बात करते हैं, डिक्रीज हो जाएंगे इन प्लाज्मा, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन बनते हैं जो मैंने ऊपर ही लिख दिए, एक एक चीज क्लियर हो रही होगी। ऐसे ही हम यहां भी बोल सकते हैं कि वो कौन सी जगह है जहां ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर बहुत ज्यादा होता है। अगर ये ज्यादा होगा तो एच बी ओ टू का क्या होगा, एसोसिएशन। इसका एसोसिएशन होगा तो है, कौन सा इफेक्ट लगेगा, हाल्डेन इफेक्ट एप्लीकेबल होगा। तो यहां प्लाज्मा में क्लोराइड की कंसंट्रेशन ज्यादा होगी या कम, ऑलवेज ज्यादा, इंक्रीज इन प्लाज्मा। क्लोराइड पे क्वेश्चन बन जाता है। तो एक एक बात क्लियर हो रही होगी बेटा। अब हम यहां इसी को रिएक्शन से कंपाइल कर देते हैं। देखो अगर मैं आपसे कहूं रिएक्शन ऐसे हो रही है, ये रिएक्शन ऐसे हो रही है, या रिएक्शन ऐसे हो रही है, दो तरीके से हो रहे हैं। तो रिएक्शन जब ऊपर वाला हम तरीका लेते हैं, ऐसे हो रही है, ऐसे, मतलब C O two H two O, carbonic anhydrase, H two C O three, ये, ये कहां हो रही है मैकेनिज्म, बोलोगे ये हो रही है इन टिश्यू। टिश्यू में हो रही है तो सारी चीजें एप्लीकेबल हो जाएंगी, टिश्यू वाली राइट शिफ्ट कर्व हो जाएगा, ठीक है। जब रिएक्शन ऐसे होगी तो क्या कहां पर हो रही है बेटा, ऐसे रिएक्शन, आप बोलोगे इन लंग्स।
तो यहां पर जो भी चीजें एप्लीकेबल होंगी वो सारी कौन सी होंगी, लेफ्ट शिफ्ट वाली कर्व, सब कुछ, सब कुछ लगा सकते हो। It is called Bohr effect, it is called Haldane effect. Partial pressure of oxygen low, partial pressure of oxygen high, curve right shift, curve left shift. आप समझ रहे हो ना मेरी बात? कुछ भी इस डायग्राम से हम कुछ भी बना सकते हैं, कुछ भी दिखा सकते हैं, ठीक है, और कैसा भी क्वेश्चन बन सकता है। एंजाइम एक ही होगा, कार्बोनिक एनहाइड्रेज, ऐसे करो या ऐसे करो। अब लास्ट आता है रेगुलेशन ऑफ ब्रीथिंग, ये लास्ट है रेगुलेशन, और समझ लो, ठीक है, कंप्लीट हो जाएगा। तो दो रेगुलेशन है बेटा यहां पर, नर्वस रेगुलेशन भी है और ठीक है केमिकल रेगुलेशन भी है। रेगुलेशन होता कैसे है, मतलब हमारे ब्रेन का कनेक्शन इन दो मसल्स से है, डायफ्राम मसल्स और इंटरकॉस्टल मसल्स। बस इनका कॉन्ट्रैक्ट होना और रिलैक्स होना, यही तो रेगुलेशन है। इनको कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने के लिए ध्यान रखना है आपको, ठीक है, केमिकल रेगुलेशन भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं, और हम नर्वस रेगुलेशन की बात करेंगे तो हम पूरा एक एक लेके चल रहे हैं, समझना। सबसे पहले हम नर्वस रेगुलेशन ऑफ ब्रीथिंग की बात करेंगे। तो रेगुलेटिंग सेंटर कौन होता है बेटा, तो समझ पा रहे हो, समझना। ये सबसे पहले हम बात करेंगे मेडुला ऑब्लोंगेटा, यही सारा खेल है इसी का। मेडुला ऑब्लोंगेटा की बात करता हूं मैं, एमओ, शॉर्ट में क्या बोलेंगे इसको, MO, medulla oblongata, MO. तो एमओ के भी दो पार्ट होते हैं, ध्यान रखना। हम दो चीजें बताने वाले हैं यहां पर, एक तो पोन्स के बारे में और एक एमओ के बारे में। तो पहले मैं एमओ की बात करूं, एमओ ये पोन्स है, ऊपर वाला पार्ट पोन्स, हम पोन्स को अभी आगे लेके चलते हैं। पहले एमओ क्या करता है, ठीक है, एमओ, एमओ के भी दो पार्ट होंगे, समझो इस तरीके से। मानो ये है ऐसे एमओ, मेडुला ऑब्लोंगेटा, ये डोर्सल वाला पार्ट हो गया, इसके नीचे वेंट्रल वाला पार्ट हो गया। तो पहले मैं बात करता हूं dorsal respiratory group, D R G, dorsal respiratory group, और एक हो गया V R G, ventral respiratory group, V R G, ventral respiratory group. अगर मैं डीआरजी की बात करता हूं तो डीआरजी क्या काम करता है, ठीक है, अब देखो डीआरजी पर आ जाते हैं, इसको बोलते हैं इंस्पायरेटरी एरिया, इंस्पायरेटरी एरिया, जब किसको बोलते हैं एक्सपायरेटरी एरिया, एक्सपायरेटरी एरिया। भाई नॉर्मल ब्रीथिंग का ये एक्सपायरेटरी एरिया है, ये इंस्पायरेटरी एरिया है, ठीक है। नॉर्मल ब्रीथिंग में तो इसकी बात करेंगे डीआरजी की, आप समझना। अगर मैं डीआरजी की बात करता हूं, उस पर डायरेक्टली क्वेश्चन आएगा, एनसीईआरटी ने ओनली डीआरजी की बात की है, इसको बोलते हैं रेस्पिरेटरी, रेस्पिरेटरी rhythm centre, respiratory rhythm centre बोलते हैं बेटा उसको, ठीक है। ये किसको कंट्रोल करता है? कंट्रोल नॉर्मल ब्रीथिंग, नॉर्मल, हमारी नॉर्मल ब्रीथिंग को कंट्रोल करने का काम करता है ये बेटा, ठीक है। नॉर्मल ब्रीथिंग में भी ओनली इंस्पायरेशन, इंस्पायरेशन, क्योंकि एक्सपायरेशन तो कैसी मैकेनिज्म है, वो तो एक्टिव सॉरी पैसिव मैकेनिज्म है, उसको कंट्रोल करने की जरूरत नहीं है, बस इंस्पायरेशन। कैसे करता है control? By contraction of diaphragm muscles, diaphragm muscles और नंबर टू इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स। यानी अगर इन दो मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होगा तो एक ही काम होगा, इंस्पायरेशन। इसीलिए इसको इंस्पायरेटरी एरिया बोलते हैं, क्योंकि ये इन दो मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन को कंट्रोल करता है, और इन दो मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन को कंट्रोल करने का मतलब है ओनली और ओनली इंस्पायरेशन, ओनली इंस्पायरेशन को कंट्रोल करता है, इसीलिए इसको इंस्पायरेटरी एरिया बोलते हैं। इसको रिदम सेंटर भी बोलते हैं, क्योंकि नॉर्मल ब्रीथिंग जो आप नॉर्मल इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन कर रहे हो, ठीक है, उसमें ओनली इंस्पायरेशन को कंट्रोल कर रहा है, क्योंकि एक्सपायरेशन में दोनों मसल्स रिलैक्स होते हैं तो कंट्रोल करने की जरूरत नहीं है। इसको रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर बोलते हैं बेटा। नॉर्मल ब्रीथिंग को कंट्रोल करता है, ओनली इंस्पायरेशन को कंट्रोल करता है by control by contraction of diaphragm muscles और इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स, इनको कंट्रोल करके, समझ गए होगे। जबकि वीआरजी जो वेंट्रल साइड में रेस्पिरेटरी एरिया है, ये क्या काम करता है बेटा, इसकी भी देख लेते हैं। ये बेटा ये कंट्रोल करता है control forceful expiration, forceful expiration. कैसे कंट्रोल करता है फोर्सफुल एक्सपायरेशन, अब ये ध्यान रखना है, by contraction of, contraction of किसका contraction, internal intercostal muscles plus abdominal muscles. यानी इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल्स और एब्डोमिनल मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन करा के ये वाला एरिया किसको कंट्रोल करता है, आप समझोगे फोर्सफुल एक्सपायरेशन। क्योंकि फोर्सफुल एक्सपायरेशन में इन दो मसल्स का रोल है, इनको कंट्रोल करने के लिए एक्सपायरेटरी एरिया, क्योंकि इन दो मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होने से ओनली और ओनली एक्सपायरेशन होता है, so it is called expiratory area. एकदम दिमाग में सेट होना चाहिए। तो ये है मेन हमारे ब्रेन का वो पार्ट, इसको रेगुलेटिंग सेंटर भी बोलते हैं, रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर भी बोलते हैं, ठीक है। तो मेनली ये वो पार्ट है जो हमारे रेस्पिरेशन को कंट्रोल करता है, मेडुला ऑब्लोंगेटा, ठीक है। इसके अलावा सेकेंडरी बहुत सारे पार्ट हैं जो इसको रेगुलेट कर सकते हैं, जैसे पोन्स, ठीक है। अब पोन्स की बात कर लेते हैं।
पोन्स की भी बात देख लेते हैं बेटा। पोन्स, अगर मैं पोन्स की बात करता हूं तो इनको न्यूमोटैक्सिक एरिया भी बोलते हैं। It is also called pneumotaxic area. Pons को ये करता क्या है न्यूमोटैक्सिक एरिया? इसको हम switch off, switch off centre भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि स्टॉप कर देता है ये, स्टॉप इंस्पायरेशन। इंस्पायरेशन को स्टॉप करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। कब? जब आपके लंग्स एयर से फुल्ली फिल्ड हो जाते हैं, ठीक है, या आप ऐसे भी कह सकते हो, ठीक है, जब आप रेट ऑफ ब्रीथिंग तेज होती है आपकी तो उस समय आप इनहेल तुरंत एक्सहेल कर देते हो, इनहेल तुरंत एक्सहेल कर देते हो, क्योंकि आप इनहेल कर नहीं पाते, क्योंकि इनहेल को ब्रेक करने वाला ये एरिया एक्टिवेट हो जाता है, ठीक है, इसलिए स्विच ऑफ सेंटर भी कहते हैं, जो स्टॉप करता है हमारे इंस्पायरेशन को, ठीक है। जैसे मैं समझा देता हूं, ठीक है, कंडीशन if pons hyper active, अगर पोन्स हाइपर एक्टिव हो, ठीक है, यानी ये ज्यादा सिग्नल भेजना चालू करते हैं, तो ये सिग्नल किसके पास भेजेंगे? एमओ के पास, ठीक है, एमओ के पास नेगेटिव सिग्नल भेजेंगे और एमओ को इंस्पायरेशन के मैकेनिज्म को रोक देंगे, ठीक है। तो if pneumo, if pons hyper active, अगर ये हाइपर एक्टिव हो गए तो क्या हो जाएगा, ठीक है, increase rate of breathing, rate of breathing बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा? क्योंकि डिक्रीज हो जाएगा ड्यूरेशन ऑफ इंस्पायरेशन, क्योंकि अगर ये हाइपर हो गया, समझना, ये हाइपर हो गया तो सिग्नल को कहां भेजेगा, ठीक है, इफ पोन्स हाइपर एक्टिव तो ये सिग्नल को कहां भेज देगा, एमओ के पास। एमओ को क्या कराएगा, स्विच ऑफ, भाई रोको इंस्पायरेशन को रोको, तुरंत क्या होगा, एक्सपायरेशन। यानी एक मिनट में जहां आप 12 से 16 बार ब्रीथिंग कर रहे थे, वहां एक मिनट में आप ज्यादा ब्रीथिंग करोगे, बस छोटी छोटी ब्रीथिंग करोगे, <laughs> समझ रहे हैं मेरे, तेज सांस लोगे निकालोगे, लोगे निकालोगे, तो ये मैकेनिज्म तेज हो जाएगी क्योंकि ड्यूरेशन ऑफ इंस्पायरेशन घट जाएगा, क्योंकि ये इंस्पायरेशन होने ही नहीं देगा, बार बार इंस्पायरेशन को स्टॉप कर देगा, ठीक है। अगर ये नहीं एक्टिव होगा तो आप प्रॉपर इंस्पायरेशन कर पाओगे, ऐसे प्रॉपर इंस्पायरेशन किया, ड्यूरेशन ज्यादा था, इंस्पायरेशन ड्यूरेशन ज्यादा होगा तो रेट कम होगी, और ड्यूरेशन इंस्पायरेशन कम होगा तो रेट बढ़ जाएगी, क्योंकि उतने टाइम में आप ज्यादा बार इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन करोगे, पर ड्यूरेशन, आप समझ गए ना मेरी बात, सारा, सारा के ड्यूरेशन का है, ड्यूरेशन कम हो जाएगा। तो ये क्या करते हैं, रेट ऑफ ब्रीदिंग को इंक्रीज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है, ड्यूरेशन ऑफ इंस्पिरेशन को कम करके आपके न्यूमोटैक्सिक, ठीक है, आपके मेडुला ऑब्लोंगेटा को इनहिबिटरी सिग्नल भेजने के बाद। ऐसे केमिकल रेगुलेशन की अगर हम बात करते हैं तो ये किस पर बेस्ड होते हैं, ये ध्यान रखना पहले तो, बेस्ड ऑन, ठीक है, कीमोरिसेप्टर, कीमोरिसेप्टर विद सेंसिटिव फॉर, किसके लिए सेंसिटिव होते हैं, sensitive for only H ion और सी ओ टू, इसके लिए सेंसिटिव होते हैं, ठीक है। अगर मैं कीमोरिसेप्टर की बात करता हूं, these are two type. Chemoreceptor कितने टाइप के हो सकते हैं, टू टाइप के हो सकते हैं कीमोरिसेप्टर, एक पेरिफेरल कीमोरिसेप्टर, एक सेंट्रल कीमोरिसेप्टर। सेंट्रल कीमोरिसेप्टर, एक पेरिफेरल कीमोरिसेप्टर। अगर हम सेंट्रल कीमोरिसेप्टर की बात करते हैं बेटा, यानी एक ऐसे समझो कीमोरिसेप्टर है क्या, इट इज अ सेंसर। ये क्या है, सेंसर। जैसे आपने देखो गैस का सेंसर होता है, वाटर का सेंसर होता है, ऐसे सेंसर है। नेचर ने कुछ ब्रेन में सेंसर लगा दिए हैं एमओ के पास, जो अंदर वाले फ्लूइड की सेंसिटिविटी देखते हैं सी ओ टू और एच एन के लिए। अंदर वाला फ्लूइड कौन सा है ब्रेन के अंदर, C S F, cerebrospinal fluid. और नेचर ने कुछ एओर्टा, हमारे हार्ट में जो एओर्टा होता है और कैरोटिड आर्टरी होती है जो ब्रेन में ब्लड लेके जाती है, वहां सेंसर लगा दिए हैं कि अगर वहां पर एच एन और सी ओ टू बढ़ेंगे तो ये सेंसर सिग्नल एमओ के पास भेजेंगे और एमओ रेट ऑफ ब्रीथिंग बढ़ा देगा। समझना मेरी बात। तो अगर मैं सेंट्रल कीमोरिसेप्टर की बात करता हूं तो सेंट्रल कीमोरिसेप्टर कहां पर होते हैं, प्रेजेंट इन ब्रेन। जबकि ये कहां होते हैं, आप बोलोगे प्रेजेंट इन, एक तो कैरोटिड आर्टरी जो ब्रेन में ब्लड लेके जाती है और दूसरा एओर्टा, इस पर लगे हुए होते हैं। यानी ध्यान रखना ये किसके लिए सेंसिटिव होंगे, ठीक है, इफ एच आयन या C O two increase in C S F, अगर C S F cerebrospinal fluid में एच आयन और सी ओ टू का लेवल बढ़ेगा तो ये कीमोरिसेप्टर एक्टिवेट होंगे। यहां क्या होगा कंडीशन, इफ H ion या CO2 increase in blood, अगर ब्लड में एच आयन और CO2 बढ़ेंगे तो पेरिफेरल कीमोरिसेप्टर एक्टिवेट होंगे। फाइनली कीमोरिसेप्टर किसके पास सिग्नल भेजेंगे? फाइनली कीमोरिसेप्टर सिग्नल भेजेंगे किसके पास? ये सिग्नल भेजेंगे सारे कीमोरिसेप्टर दोनों के दोनों मेडुला ऑब्लोंगेटा के पास सिग्नल भेजेंगे। तब मेडुला ऑब्लोंगेटा क्या काम कर देगा? ऐसा होने पर इंक्रीज कर देगा रेट ऑफ ब्रीथिंग, क्योंकि बॉडी में CO2 डिपॉजिट ना हो जाए तो बॉडी भी चाहती है CO2 को बाहर निकाला जाए। तो नेचर ने दो सेंसर लगा दिए, ब्रेन में और एक ब्लड के लिए आइडेंटिफिकेशन कर लेंगे एरोटा और कैरोटिड आर्टरी। अगर ब्लड में CO2 बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली एच आयन भी बढ़ जाएगा, एच आयन बढ़ेगा तो पीएच कम होगी, पीएच कम होगी तो HbO2 का डिसोसिएशन होगा, पर नेचर नहीं चाहती ऐसा हो, तो तुरंत क्या करेगी नेचर? सिग्नल भेजेगी, ये कीमोरिसेप्टर सिग्नल भेजेंगे एमओ के पास और MO rate of breathing increase कर देगा, बस काम बन गया। तो ये हो गया हमारा, ठीक है, chemical regulation of breathing. Last में हम आते हैं डिसऑर्डर। एस्थमा आप जानते हो, it is a allergic disorder, ठीक है, हम पूरा इम्यूनिटी में बहुत डिटेल में कराते थे इसको। Is a difficulty in breathing, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होती है, ध्यान रखना, ये क्वेश्चन यहां फोकस करना, वीजिंग, वीजिंग साउंड और इन्फ्लामेशन होता है कहां पर, बहुत इंपॉर्टेंट, ब्रोंकाई एंड ब्रोंकियोल में, इसमें इन्फ्लामेशन होगा, वीजिंग साउंड प्रोड्यूस होगी, ये आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। पहली बात, in case of asthma, question directly यहां मिलेगा। एम्फाइसीमा पे कई बार क्वेश्चन आया, it is a chronic disorder, ध्यान रखना है, क्रोनिक डिसऑर्डर में काउंट होता है, क्रोनिक डिसऑर्डर जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूं, डायरेक्ट क्वेश्चन मिलेगा, क्रोनिक डिसऑर्डर, ठीक है। पहली बात क्या होता है इसमें भाई, एम्फाइसीमा के, इसको डिटेल में तो खैर बताने की जरूरत अभी है नहीं, कोई टाइम भी नहीं है। एम्फाइसीमा के अंदर ध्यान रखना, जो एल्वोलाई के सेप्टम्स होते हैं वो डाइजेस्ट हो जाते हैं एंजाइमेटिकली एक्टिविटी की वजह से। स्मोकिंग, ये स्मोकर्स को होने वाली प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ध्यान रखना है यहां पर क्या होता है, जो एल्वुलर वॉल होती है बेटा वो डैमेज हो जाती है, उसके डैमेज होने की वजह से क्या होता है, ठीक है, रेस्पिरेटरी सरफेस डिक्रीज हो जाती है, और रेस्पिरेटरी सरफेस डिक्रीज होने से ब्रीथिंग में प्रॉब्लम आती है। और मेनली किसको होता है, जो सिगरेट स्मोकिंग करते हैं उन लोगों को होने वाली प्रॉब्लम है एम्फाइसीमा। तभी तो ट्रीटमेंट के लिए, ठीक है, हम अल्फा एंटी ट्रिप्सिन यूज करते हैं, क्योंकि यहाँ पर ट्रिप्सिन एंजाइम रिलीज होता है, वो पूरी मैकेनिज्म है, तब जाकर के डैमेज होते हैं, तब ये मैकेनिज्म स्टार्ट होती है। बस अभी तो आप इतना ही याद रख लो, काम चल जाएगा। ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर की बात करता हूं। ऑक्यूपेशनल, जो आपके ऑक्यूपेशन से जुड़े हुए हैं, जो आपके काम काज से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन क्या बनता है, और ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर की बात करते हैं तो यहां पर ध्यान रखना है आपको, long exposure can give rise to inflammation, पर इन्फ्लामेशन यहां पर ब्रोंक्यूल में नहीं हो रहा, ब्रोंक्यूल में इन्फ्लामेशन होता है तो एस्थमा, ये लोअर पार्ट में इंफ्लामेशन, एल्वोलाई में इंफ्लामेशन, तो यहां पर क्या होगा? फाइब्रोसिस, वेरी इंपॉर्टेंट, फाइब्रोसिस हो जाएगी, यानी आपके एल्वोलाई में कोलेजन फाइबर का प्रोलिफरेशन होना चालू हो जाएगा, यानी proliferation of fibrous tissue in alveoli, और एल्वोलाई की इलास्टिसिटी खत्म हो जाएगी, लंग्स के लोअर पार्ट की इलास्टिसिटी खत्म हो जाएगी, समझ रहे हो, और धीरे धीरे लंग्स डैमेज हो जाएंगे जो डेथ का कॉज होते हैं, ठीक है। तो and thus causing serious lungs damage, ठीक है। तो ऐसे केस में क्या करते हैं, workers in such industries should wear protective mask. यानी अब क्या है ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर, समझो जैसे टीचर्स हैं, हम चौक से पढ़ाते थे, ठीक है, तो चौक की डस्ट हमारे लंग्स में जाती थी, ये डस्ट अंदर जाकर के क्या करेगी, इन्फ्लामेशन करेगी। इन्फ्लामेशन किसको लीड करेगा, फाइब्रोसिस को लीड करेगा। फाइब्रोसिस की वजह से हमारे लंग्स में कोलेजन फाइबर का प्रोलिफरेशन बढ़ना चालू हो जाएगा और लंग्स की इलास्टिसिटी खत्म, लंग्स डैमेज। ऐसे ही समझना मेरी बात, कोल माइनों में काम करेंगे तो उनको कोल डस्ट की वजह से हो जाएगा। ऐसे ही आप जिस इंडस्ट्री में काम करते हो तो उसी के बेस पर उसके कई नाम हो सकते हैं। आप सिलिका इंडस्ट्री में काम करते हो तो आपको सिलिकोसिस हो जाएगी, आप कॉटन इंडस्ट्री में काम करते हो तो कॉटन पार्टिकल के डिपोजिट होने की वजह से आपको बाइसिनोसिस हो जाएगी। आप एसबेस्टर इंडस्ट्री में काम करते हो, जो एक व्हाइट स्टोन होता है उसका पाउडर भी लंग्स में जाता है, तो आपको एसबेस्टोसिस हो जाएगी। It is also chronic disorder, NCERT ने ध्यान रखना है आपको, एनसीईआरटी ने इसको, ठीक है, इकोलॉजी वाला चैप्टर है, पॉल्यूशन वाला चैप्टर है, वहां क्रोनिक डिसऑर्डर में रख दिया है, ठीक है। तो ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर में asbestosis also chronic, emphysema also chronic, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अगर कॉमनली इन सबको हम क्या कह सकते हैं, pneumoconiosis, coal particle, dust particle, commonly सबको मिलाकर के हम टर्म यूज करेंगे निमोकोनियोसिस, ठीक है। निमो मतलब होता है हमारा निमोनिया, मतलब हमारे लंग्स में लोअर पार्ट में इंफ्लामेशन, फाइब्रोसिस हो जाना, तो निमोकोनियोसिस कॉमनली बोलते हैं, कॉमनली इट इज कॉल्ड, ठीक है, ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर। तो समझ में आ गया होगा बेटा, थैंक यू। तो मैं कोशिश तो बेटा हर चैप्टर में आपके लिए यही करूंगा, सुपर तरीके से विद कंसेप्ट हर चीज आपके ब्रेन में सेट करने की कोशिश करेंगे एज अ क्रैश कोर्स, ठीक है। क्रैश कोर्स के हिसाब से मैं आपको बेहतर से बेहतरीन वो चीज करा रहे हैं, मतलब अल्टीमेट, आप सोच भी नहीं सकते हो, ठीक है, क्योंकि एनालिसिस करने की कैपेसिटी शायद हर बच्चे में नहीं होती, ठीक है। तो आपको एकदम बियॉन्ड, ठीक है, मतलब उस लेवल का दे रहे हैं, मतलब आप सोच ही नहीं सकते हो कि आप लाखों रुपए खर्च करोगे तब भी शायद वो चीज़ ना मिले जो आपको यहाँ एक बहुत अच्छी तरीके से फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है। तो बस हमारी कोशिश यही है, खूब मेहनत करके हम आपके लिए बेस्ट से बेस्ट लेके आएंगे, पर आपको भी सुपर रिजल्ट देना है, ठीक है। तो बस हमारी मेहनत तभी सक्सेस होगी जब आपका बढ़िया रिजल्ट आएगा। थैंक यू बेटा, ऑल द बेस्ट।